नमस्कार दोस्तों, welcome to Sarkar Study Waves. तो चलिए दोस्तों, अब हम पढ़ने वाले हैं भारत की भूगोल के अंतर्गत भारत की मिट्टियाँ अर्थात मृदा के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। तो इसके पहले हमने भारत के भूगोल के अंतर्गत आपको पता होगा, हमने भारत के अंतर्गत स्थिति और उसका विस्तार से संबंधित सारी चीज़ें पढ़ ली है। उसके बाद हमने जो बाद में देखे थे भूगर्भिक संरचना, जो भारत की भूगर्भिक संरचना है, विभिन्न प्रकार की चट्टानें, उनके बारे में यहाँ पे विस्तार से देखा। इसके बाद हमने भू आकृतिक प्रदेश के अंतर्गत हमने बहुत सारी चीज़ें देखे थे, जैसे कि पर्वत है, पठार है, मैदान है, झील है, सॉरी जो एक प्रकार से जो पठार है, पठार के बाद हमने देखे थे बहुत सारी जो हिमानियाँ हैं उनके बारे में हमने देखे थे, दर्रे देखे थे, हिमालय पर्वत के बारे में, सारी चीज़ों के बारे में, उत्तर का विशाल मैदान, इन सभी चीज़ों के बारे में हमने इसके बाद पढ़ लिए हैं। ठीक है, अब जो इसके जस्ट पहले हमने पढ़ा है भारत की जलवायु के बारे में पढ़ा है, तो ये सारी चीज़ हमारी यहाँ पर कवर हो चुकी है। अब हम पढ़ेंगे भारत की मृदा के बारे में। इसके बाद हमारा जो है प्राकृतिक वनस्पति, इसके बाद जो बाकी की चीज़ है जैसे जल संसाधन है, वो सारी चीज़ हम देखेंगे। भारत का जो नदियों का अपवाह तंत्र है वो उनके बारे में देखेंगे, झीलों के बारे में देखेंगे। इसके पश्चात हमारे दो तीन टॉपिक और है, वो सारी चीज़ें हमारी कवर हो जाएगी, तो हमारा कंप्लीट सिलेबस यहाँ पे कवर हो जाएगा। इसके बाद अगर कुछ इंपॉर्टेंट लगता है कि जो एग्ज़ाम के अनुसार आपको जो है ज़रूरी है तो वो भी मैं यहाँ पे कवर कर लूँगा, और नहीं तो फिर हम जो है तीसरी यूनिट की तरफ मतलब जो है एक प्रकार से तीसरी यूनिट के वीडियो आपके सामने लेकर आएंगे। तो चलिए देख लेते हैं भारत की मिट्टियों के बारे में अर्थात मृदा के बारे में। तो मृदा होती क्या है, जैसे कि इसके पहले जो है हमने चट्टानों के बारे में पढ़ा था, यानी कि विश्व के भूगोल के अंतर्गत हमने क्या पढ़ा था, चट्टानों के बारे में पढ़ा था। और चट्टानें कितने प्रकार की होती है, ठीक है, चट्टानों के बारे में पढ़ा था। चट्टानें तीन प्रकार की होती है। तीन प्रकार की कौन कौन सी होती है, एक तो होती है आग्नेय चट्टान, दूसरी होती है अवसादी और तीसरी होती है कायांतरित चट्टान। ठीक है, तो जो चट्टान है, चट्टानों के कारण ही क्या होता है, टूट फूट कर एक प्रकार से बहुत जो पतले कण होते हैं या बहुत बारीक जो कण हो जाते हैं ऊपरी परत, यानी कि जो चट्टान है या भूपर्पटी की सबसे ऊपरी परत, जिसके कारण क्या होता है, मतलब जो पतली परत है जिसके कारण जो उपजाऊपन उसमें आ जाता है, उपजाऊपन अर्थात उसमें जो है एक प्रकार से कोई भी पौधा या फसल उगने लायक वो हो जाती है। तो उस प्रकार से हम समझ सकते हैं कि जो मृदा है, मृदा हम इसको बोल सकते हैं। अब मृदा एक प्रकार से जो है बहुमूल्य प्राकृतिक संसाधन हम इसको बोल सकते हैं। और मृदा शब्द की उत्पत्ति की अगर बात करें हम, तो ये जो है लैटिन भाषा से इसकी उत्पत्ति हुई है मृदा की। अब लैटिन भाषा का कौन सा शब्द है जिससे इसकी उत्पत्ति हुई है, ये हुई है सोलम। ठीक है, अब देखिए इंग्लिश में इसको क्या बोला जाता है, मृदा को, मृदा को इंग्लिश में बोला जाता है सॉइल। ठीक है, तो ये देखिए लैटिन भाषा के सोलम शब्द से इसकी उत्पत्ति हुई है और सोलम का जो अर्थ होता है वो होता है फर्श, फर्श मतलब जमीन। ठीक है, तो और फर्श को ही इंग्लिश में क्या बोल सकते हैं अपन, फ्लोर। तो हम सिंपल समझ सकते हैं लैटिन भाषा के सोलम शब्द से इसकी उत्पत्ति हुई है, इसका मतलब होता है फर्श और फर्श का मतलब होता है फ्लोर। ठीक है, तो जो ऊपरी परत होती है, मतलब जो चट्टान या भूपर्पटी की ऊपरी परत होती है उसको हम क्या बोलेंगे, मृदा की संज्ञा इसको बोल सकते हैं। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्राकृतिक संसाधन हम इसको बोलते हैं। ठीक है, इसके अलावा मृदा की अध्ययन करने के लिए एक विज्ञान होता है जिसे हम बोलते हैं एक प्रकार से क्या, इसको बोलते हैं पेडोलॉजी। पेडोलॉजी यानी कि मृदा विज्ञान इसको बोल सकते हैं। इंग्लिश में अगर बोला जाए तो इसको क्या बोलेंगे, पेडोलॉजी बोलेंगे। ये भी आपको याद रखना है। मृदा विज्ञान जिसे बोलते हैं, मतलब मृदा विज्ञान में मृदा का अध्ययन प्राकृतिक संसाधन के रूप में किया जाता है और इसके अंतर्गत जो है मृदा का निर्माण, मृदा का वर्गीकरण तथा मृदा के भौतिक, रासायनिक एवं जैविक गुणों का भी अध्ययन किया जाता है। तो मृदा का अध्ययन करने वाले विज्ञान को मृदा विज्ञान या पेडोलॉजी इसको कहा जाता है। इसके अलावा हम देख सकते हैं जो मृदा होती है, मृदा की अगर बात करें तो वो अनेक प्रकार के खनिजों से मिलकर बनी होती है। जैसे खनिज की अगर बात करें, ठीक है, खनिज के साथ में हम बोल सकते हैं पौधे, प्लस हम बोल सकते हैं जीव और जंतु, ठीक है, जीव जंतु के जो अवशेष होते हैं इनसे कंप्लीट रूप से बनी होती है। देखो, खनिज से बनी होती है, पौधे से बनी होती है और जीव जंतुओं के अवशेष से मिलकर बनी होती है। भूपृष्ठ पर जो असंगठित दानेदार जो कणों वाली जो पतली परत होती है उसको हम एक प्रकार से क्या बोल सकते हैं, मृदा, मतलब ऊपरी जो परत होती है। वैज्ञानिकों के अगर माने तो वैज्ञानिकों के अनुसार मृदा जो है धरातल पर प्राकृतिक तत्वों का समुच्चय होती है और इसमें जो होता है जीवित एवं मृत पदार्थ सम्मिलित रूप में पाए जाते हैं जिनमें पौधों को पोषित करने की क्षमता होती है। तो सिंपल हम बोल सकते हैं कि पौधों को पोषित करने वाली जो ऊपरी परत होती है तो उसे हम एक प्रकार से मृदा बोल सकते हैं, ये वैज्ञानिकों के अनुसार है। और वनस्पति को पोषण प्रदान करने की जो मृदा की प्राकृतिक क्षमता है उसको एक प्रकार से क्या बोला जाता है, उसको बोला जाता है उर्वरता, ठीक है, उर्वरता को फर्टिलिटी बोलते हैं एक प्रकार से। मतलब उर्वरता अगर नहीं रहेगी कोई मृदा में तो पौधों को पोषक तत्व नहीं मिलेगा या पौधे उसमें नहीं उगेंगे। एक और चीज़ होती है, जो चट्टानें होती है उनमें अपक्षय के कारण एक प्रकार से क्या होता है, धीरे धीरे वो टूट जाती है। तो अपक्षय क्या होता है ये हमने विस्तार से देखा है। अपक्षय मतलब क्या होता है, एक अपक्षय पढ़े थे और एक पढ़े थे अपरदन। तो अपक्षय और अपरदन हमने विस्तार से पढ़े। देखिए, अगर कोई स्वस्थान है यानी कि कोई पर्वत है, पठार है, कोई भी जो प्राकृतिक उच्चावच है पृथ्वी के अंदर, अगर वो क्या है कोई भौतिक रासायनिक जो क्रिया है, मतलब भौतिक रासायनिक क्रिया के फलस्वरूप स्वस्थान है, मतलब अपने ही स्थान पर टूट फूट कर उसके जो कण है वो बिखर जाए, तो अपने ही स्थान पर बिखरने को बोलते हैं अपक्षय। और अगर वो कण जो होते हैं जो एक प्रकार से बहिर्जात बल के कारण यानी कि हवा या फिर जल, इसके प्रक्रिया के कारण वो कहीं दूसरे स्थान पर चले जाए, तो दूसरे स्थान पर जाना मतलब अपरदन, और दूसरे स्थान पर जाकर वो निक्षेपित हो जाए उसको निक्षेपण बोलते हैं, ठीक है। तो ये तीनों चीज़ें हैं। तो अपक्षय मतलब जो तापमान परिवर्तन, तुषार की क्रिया, पौधे, इसके प्रकार अगर देखें प्राणी एवं जो मनुष्य के क्रियाकलाप है इसके द्वारा जो शैलों या चट्टानों का टूटना होता है अपने ही स्थान पर, उसको हम एक प्रकार से अपक्षय बोलते हैं, और दूसरे स्थान पर ले जाना अपरदन कहलाता है। तो ये सारी चीज़ हमने यहाँ देखें। इसके अलावा हम देखेंगे प्राकृतिक रूप से उपलब्ध मृदा पर कारकों का प्रभाव, तो कारकों का प्रभाव कौन कौन सा हो सकता है? जैसे मूल पदार्थ की बात करें तो मूल पदार्थ क्या हो सकते हैं जो कि मृदा को परिभाषित मतलब मृदा को प्रभावित करते हैं। तो यहाँ हम देख सकते हैं, देखिए जो मूल पदार्थ होते हैं, जिस पदार्थ के क्षरण से निर्मित एक प्रकार से जो मृदा है वो बनती है, मतलब मूल पदार्थ वह पदार्थ होते हैं जिन्हें हम जनक पदार्थ भी बोला जाता है। ठीक है, इनको हम क्या बोल सकते हैं, जनक पदार्थ भी इनको बोल सकते हैं। मतलब मृदा को उत्पन्न करने में इनका काफ़ी जो है, हाँ मतलब एक प्रकार से महत्वपूर्ण योगदान रहता है। तो ये पदार्थ एक प्रकार से क्या हो सकते हैं, एक तो ग्रेनाइट हम बोल सकते हैं, एक बोल सकते हैं संगमरमर, ठीक है, संगमरमर, उसके बाद हम बोल सकते हैं स्लेट। इसके अलावा अगर बात करें तो ये जो कठोर चीज़ है, प्रतिरोधी चट्टान है, इनके साथ साथ ज्वालामुखी के लावा, उसके अलावा राख रूपांतरित जो निश नीस होती है, सिस्ट होते हैं और अवसादी चट्टान होती है जैसे बलुआ पत्थर है, चिकनी मिट्टी। इसके अलावा ये सभी जो है अपेक्षाकृत कम प्रतिरोधी चट्टानें भी हो सकती है। तो ये सभी जो है मूल पदार्थ की श्रेणी में आते हैं, मतलब मृदा के जनक पदार्थ इनको बोला जाता है। और मुख्य रूप से इसके अंतर्गत आग्नेय चट्टान और अवसादी चट्टान ये सभी यहाँ पे मूल पदार्थ के रूप में आते हैं। अब चट्टान तो आपको पता है, चट्टान हमने क्या देखे, चट्टान एक प्रकार से जो है केवल ग्रेनाइट, बलुआ पत्थर जैसे कठोर और उच्च प्रतिरोधक जो पदार्थ है उसके लिए नहीं होता, बल्कि इसका प्रयोग जो होता है जैसे कंकड़ है, मिट्टी है, चिकनी मिट्टी एक प्रकार से बोल सकते हैं, असंपीड़ित जो बालू होती है, लोएस होता है, जरोड़ होती है, ये सभी एक प्रकार से चट्टान की श्रेणी में आ सकते हैं। अब इसके अलावा अगर देखें हम जो दूसरा है हमारा आ, कौन सा, ह्यूमस। ठीक है, ह्यूमस आपने सुना भी होगा। ह्यूमस का मतलब होता है मिट्टी की जो ऐसी क्षमता, मतलब मिट्टी की सबसे ऊपरी परत जो कि उत्पादन करने में सहायक होती है, यानी कि मिट्टी को उपजाऊ बनाने में ये सहायक होती है। तो ये क्या कहलाती है, ह्यूमस कहलाती है। तो ह्यूमस एक प्रकार से गाढ़े और भूरे रंग का होता है, यानी कि भूरे प्लस काले रंग का एक प्रकार से जटिल कार्बनिक होता है, जटिल कार्बनिक पदार्थ होता है मिट्टी की ऊपरी परत में, जिसके कारण क्या होता है, जिसका निर्माण वनस्पतियों एवं जीवों के अपघटन से होता है। मतलब ये जो निर्माण होता है इसका कैसे होता है, एक तो वनस्पति के कारण होता है, वनस्पति मतलब अगर बात करें हम कोई पेड़ पौधे वनस्पति उनके अवशेष से या फिर जीवों के अवशेष से, दोनों के अवशेष से किसका निर्माण होता है, ह्यूमस का। ठीक है, भूरे काले रंग का जटिल कार्बनिक पदार्थ होता है जो कि जिसका निर्माण वनस्पति और जीवों के अपघटन से होता है। और ह्यूमस सामान्यतः मृदा में जो है अथवा मृदा के नीचे पाया जाता है। भिन्न भिन्न मृदाओं में ह्यूमस की मात्रा भिन्न भिन्न रूप से पाई जाती है। ह्यूमस मृदा को नमी का अवशोषण करने तथा उसको नमी मतलब उस नमी को बनाए रखने में सक्षम बनाता है, ताकि हम देखें तो मृदा जो है उपजाऊ यहाँ पे बनती है। मृदा में ह्यूमस की उपस्थिति पौधों की संतुलित वृद्धि में सहायक होती है। तो ह्यूमस हमने देखे, ह्यूमस मतलब मुख्य रूप से पौधों की संतुलित वृद्धि के लिए काफ़ी उपयोगी होती है। भूरे काले रंग का जटिल कार्बनिक पदार्थ होता है और ये वनस्पति और जीवों के अपघटन से निर्मित होता है। चलिए एक और चीज़ हम देख सकते हैं, जो वर्ष 2015 था, वर्ष 2015 की अगर बात करें तो जो संयुक्त राष्ट्र संघ थे, यानी कि जो संयुक्त राष्ट्र संघ है, यूनाइटेड नेशन जिसे हम बोलते हैं, तो यूनाइटेड नेशन ने इसे 2015 को क्या कहा, अंतर्राष्ट्रीय मृदा वर्ष घोषित किया। ये आपको याद रखना है, अंतर्राष्ट्रीय मृदा वर्ष किसने घोषित किया? यूनाइटेड नेशन के द्वारा वर्ष 2015 को अंतर्राष्ट्रीय मृदा वर्ष घोषित किया गया। और वर्ष 2015 को अंतर्राष्ट्रीय मृदा वर्ष के रूप में मनाने का निर्णय मृदा के महत्व की दिशा में वैश्विक ध्यान आकर्षित करने के उद्देश्य से ये किया गया। तो ये आपको याद रखना है, यानी कि इंटरनेशनल ईयर ऑफ सॉइल 2015। इसके अलावा बात करते हैं मृदा के गठन की, तो आपको पता है, देखिए मृदा का गठन जो है अलग-अलग प्रकार से हम देख सकते हैं। मतलब जो मृदा है विभिन्न प्रकार के कण इसमें पाए जाते हैं, जैसे कि हम देख सकते हैं कोलाइडल मृत्तिका, बजरी, रेत, गाद, चीका, पंख। इसके अलावा यहाँ देखिए मृदा के कणों के प्रकार यहाँ भी आपको देखने को मिलेंगे। तो जो सबसे बारीक मृदा होती है, सबसे बारीक मृदा को हम क्या बोलेंगे, कोलाइडल मृदा बोलेंगे। और जिसके कणों को जो है एक प्रकार से खुली आंखों से हम नहीं देख सकते, मतलब बिना यंत्र की सहायता के हम नहीं देख सकते। और मृदा के कणों को अगर बढ़ते क्रम में देखें तो हम इस प्रकार देख सकते हैं, मतलब कोलाइडल मृत्तिका से बजरी हो जाती, बजरी बनती है, फिर उसके बाद हम देख सकते हैं रेत, मतलब बढ़ते क्रम में ये बड़े आकार के हो सकते हैं। रेत, रेत से बड़ी गाद होती है, उसके बाद चीका और उसके बाद पंख, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें हम बढ़ते क्रम में हम देख सकते हैं। और जब कणों की जो है तीन चार किस्में एक साथ मिल जाती है, तो मतलब ये जो कण है इनकी तीन चार किस्में एक साथ मिल जाती है, तो उस मृदा को हम क्या बोलते हैं, दोमट। दोमट मिट्टी आपने सुने होंगे, दोमट मृदा। ये दोमट मृदा जो होती है अधिक संश्लिष्ट हो जाती है। भारत की अधिकांश मृदाएं दोमट किस्म की पाई जाती है। इसमें हम देख सकते हैं मृदा के कणों को, देखिए हम इस प्रकार भी देखिए गोलास, ये आप इंग्लिश में भी देख सकते हैं, बजरी है, रेत है, गाद है, चीका है, पंख है, ये सभी मृदा के कण। और ये सभी एक दो तीन चार, मतलब तीन चार से अधिक अगर संयोग हो जाए तो वो दोमट मृदा हो जाती है, यानी कि काफ़ी संश्लिष्ट हो जाती है वो। और अधिकांश जो है भारत में हमको दोमट मृदा देखने को मिलती है। मृदा की जो संरचना है उसकी अगर बात करें हम यहाँ पे, तो मृदा की संरचना हमको देखने को मिलती है।
मृदा की संरचना की अगर बात करें हम यहाँ पे, तो मृदा की संरचना के अंतर्गत हम देख सकते हैं, इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, सॉइल स्ट्रक्चर, सॉइल स्ट्रक्चर, ठीक है। तो यहाँ हम देख सकते हैं मृदा के जो विभिन्न कण हैं, जैसे कि हम बोल सकते हैं बालू है, गाद है, चीका है, ह्यूमस, ये सारे हमने कण देखे हैं। जिस क्रम एवं अवस्था में या एक प्रकार से जो भी जो कण होते हैं वो जिस व्यवस्था में होते हैं, जो क्रम उनका होता है, उसी को एक प्रकार से हम क्या बोल सकते बोल सकते हैं, संगठित होकर ये मृदा का निर्माण करते हैं और ये मृदा व्यवस्था या फिर हम इसको संगठन बोल सकते हैं, ठीक है। यहाँ देखिए एक प्रकार से ये जो मृदा संगठन या मृदा संरचना क्या होती है, हमने देखे अभी जो बालू है, गाद है, चीका है, ह्यूमस है, ये जिस क्रम में जिस व्यवस्था में होते हैं उसी को हम एक प्रकार से संगठित होकर मृदा संरचना का ये निर्माण करते हैं और मृदा संरचना मृदा में जल एवं वायु की मात्रा को नियंत्रित करती है। इसके अलावा मृदा संरचना में एक प्रकार से अगर देखें तो मृदा में जल एवं वायु की जो पर्याप्त मात्रा होनी चाहिए, क्योंकि जो बीज है जो बोए जाते हैं, बीजों के अंकुरण, जड़ों के श्वसन तथा जीवाणु गतिविधियों के लिए जल एवं वायु की आवश्यकता होती है। तो ये काफ़ी एक प्रकार से यहाँ पे पर्याप्त जल और वायु की पर्याप्त मात्रा वहाँ पे होनी चाहिए। इसके अंतर्गत हम देख सकते हैं हमको मृदा की अम्लीयता देखने को मिलेगी, मृदा वायु, मृदा जल और मृदा परिच्छेदिका। तो ये सारी चीज़ हम यहाँ पे देखने वाले हैं विस्तार से। सबसे पहले बात कर लेते हैं मृदा की अम्लीयता के बारे में। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं मृदा की अम्लीयता, अम्लीयता जो क्या होती है। मृदा के विलयन में जो मुक्त हाइड्रोजन आयन होते हैं उनका संकेंद्रण होता है, यानी कि जो हाइड्रोजन आयन होते हैं उनका क्या होता है, संकेंद्रण होता है, ठीक है। इसके अलावा अगर देखें तो जो मृदा मतलब एक प्रकार से जो H, H मतलब हाइड्रोजन का जो संकेंद्रण होता है H आयन का, मृदा की अम्लीयता कहलाता है। ये क्या कहलाता है, मृदा की अम्लीयता कहलाता है। और मृदा की अम्लीयता को किस मान से दर्शाते हैं, पीएच मान से इसको दर्शाया जाता है। पीएच मतलब अगर देखें तो हमको एक प्रकार से देखिए जीरो से लेकर चौदह तक अगर देखें तो यहाँ हमको क्या देखने को मिलेगी, मृदा की जो स्थिति देखने को मिलेगी पीएच मान। तो यहाँ बीच में क्या होता है, सात, तो सात से अधिक कम है पीएच मान, तो सात से कम को क्या बोलेंगे, अम्लीय बोलेंगे, ठीक है। और सात से अधिक को क्या बोलेंगे, क्षारीय बोलेंगे, और बीच वाले को क्या बोलेंगे, उदासीन बोलेंगे। तो ये आप याद रखिए, मतलब जो H आयन है, हाइड्रोजन आयन का जो संकेंद्रण होता है उसी को एक प्रकार से मृदा की अम्लीयता बोलते हैं और इसको पीएच मान से दर्शाते हैं। पीएच मान में हम देख सकते हैं सात से नीचे वाली वैल्यू को अम्लीयता बोलते हैं और सात से ऊपर वाली वैल्यू को क्षारीयता बोलते हैं और बीच वाले यानी सात वाले को उदासीन बोलते हैं। यहाँ मृदा की अम्लीयता को दूर करने के लिए हमको मुख्य रूप से क्या यूज़ करना होता है, एक तो चूना यूज़ करना पड़ता है या फिर हमको जिप्सम यूज़ करना पड़ता है, ये ध्यान में रखना है। इसका प्रयोग कर किया जाता है मृदा की अम्लीयता को कम करने के लिए।
पीएच मान हमने देखे, पीएच मान मतलब जो अम्लीय है, अम्लीय को एक प्रकार से एसिडिक सॉइल बोलते हैं। इसके बाद उदासीन को क्या बोलते हैं, न्यूट्रल, और क्षारीयता को एल्कल-, एल्कलाइन बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ हम देख सकते हैं। नेक्स्ट है मृदा वायु। मृदा वायु मतलब सॉइल एयर, ठीक है। तो मृदा में कण के बीच में असंख्य छिद्र होते हैं, मतलब जो मृदा होती है बीच में बहुत अधिक छिद्र होते हैं काफ़ी मात्रा में, जिनमें जल एवं वायु क्या होती है, विद्यमान होती है। यह वायु जो होती है स्वतंत्र रूप में क्या होती है, स्वतंत्र रूप से जल के साथ घुली अवस्था में पाई जाती है। इस वायु में ऑक्सीजन, नाइट्रोजन तथा कार्बन डाइऑक्साइड आदि गैसों की उपस्थिति होती है, जो कि पौधों के श्वसन एवं वृद्धि एवं मृदा में उपस्थित जो जीवाणु हैं उनकी विभिन्न क्रियाओं के लिए आवश्यक होती है। तो इसी को एक प्रकार से मृदा वायु का नाम दिया गया है, ठीक है। मृदा के अंदर जो छिद्र होते हैं उनमें वायु उपस्थित होती है, जो कि पौधों के लिए काफ़ी सहायक होती है। मृदा जल की अगर बात करें, मृदा, मृदा जल यानी कि सॉइल वाटर, तो यहाँ हम देख सकते हैं मृदा में जो जल की उपस्थिति होती है ये मृदा की संरचना पर निर्भर करती है, ठीक है। मृदा की संरचना पर जो मृदा के जल की स्थिति होती है वो निर्भर करती है। मृदा में जल की मात्रा शून्य से जल जमाव की स्थिति तक हो सकती है, यानी कि सुगठित जो मृदा होती है उसमें पर्याप्त मात्रा में जल की उपस्थिति पाई जाती है, ठीक है। तो मृदा संरचना के ऊपर निर्भर करती है जल की स्थिति। मृदा परिच्छेदिका की अगर बात करें, जिसे हम सॉइल प्रोफाइल बोलते हैं, ठीक है, तो मृदा की ऊपरी सतह से लेकर उसकी जो मूल चट्टान है जहाँ से वो बनी है, यानी कि सभी जो संस्तर होते हैं, होराइजन जिसे बोलते हैं, सभी संस्तर को एक प्रकार से समग्र रूप से एक प्रकार हम क्या बोल सकते हैं, मृदा परिच्छेदिका बोलते हैं। तो हम होरिजन के बारे में ही पढ़ने वाले हैं। होरिजन मतलब होता है संस्तर। तो मृदा के संस्तरों को अलग अलग पार्ट में डिवाइड किया गया है, यानी कि ए, बी, सी और डी, चार पार्ट में उनको डिवाइड किया गया है। तो उनके बारे में हम पढ़ने वाले हैं। तो ये देख सकते हैं, देखिए मृदा संस्तर के बारे में। तो आपको चार पार्ट यहाँ देखने को मिलेंगे, कौन कौन से? पार्ट ए यानी कि क, जिसमें संस्तर ए, और इसके बाद ख, उसके बाद ग और उसके बाद घ। तो इन सभी के बारे में हम यहाँ पे एक एक करके देख लेते हैं। मृदा के संस्तर है यानी कि मृदा की कोई परत अपने ऊपर या नीचे की परतों से भौतिक और रासायनिक रूप से भिन्न हो सकती है, मतलब का और खा अलग अलग हो सकते हैं, और इन परतों को हम एक प्रकार से क्या बोल सकते हैं, मृदा संस्तर बोलते हैं। मृदा ये कंप्लीट रूप से देखने को मिलेगी आपको का से लेकर घा तक, परंतु ये सभी जो है अलग अलग प्रकार से यहाँ इनका जो है एक प्रकार से सेपरेशन देखने को मिलेगा। मतलब ये जो पार्ट है ये नीचे वाले पार्ट से थोड़ा अलग देखने को मिलेगा, ये खा पार्ट है वो नीचे गा वाले से अलग देखने को मिलेगा, और खा पार्ट का वाले से अलग देखने को मिलेगा। इन्हीं कंप्लीट रूप से क्या बोलते हैं, संस्तर या हॉरिजन बोलते हैं। तो horizon A, horizon B, horizon C, horizon D, ठीक है। तो ए के बारे में देखते हैं। तो ये कैसी है, सबसे ऊपरी परत इसको बोलते हैं, किसको, का को, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हैं हम क्या होता है, पौधों की जो वृद्धि है वो यहाँ पे हमको देखने को मिलती है। पौधों की वृद्धि के लिए यहाँ पे हमको क्या-क्या चीज़ें देखने को मिलती है, जैव पदार्थ, दूसरा खनिज, और उसके बाद है पोषक तत्व।
तो अगर बात करें हम ऊपरी परत की, तो ये सबसे ऊपरी परत होती है और पौधों की वृद्धि के लिए क्या क्या जरूरी है, यहाँ पे जैव पदार्थ, खनिज और एक प्रकार से पोषक तत्व है, यहाँ पे काफ़ी मात्रा में इसका संयोजन होता है। साथ में अगर देखें तो जल का भी संयोजन होता है। तो सभी चीज़ों का संयोजन हमको कहाँ कहाँ देखने को मिलेगा, का में, यानी कि ये जो है मृदा की पहली जो संस्तर है वो कहलाती है। दूसरे संस्तर की अगर बात करें जिसमें खा में अगर देखें तो का स्तर, ये देखिए ऊपर का है और नीचे गा, तो दोनों के बीच में ये एक प्रकार से संक्रमण का कार्य करती है। संक्रमण एक प्रकार से बोल सकते हैं हम इसको, संक्रमण खंड होता है जिसे नीचे व ऊपर दोनों ओर से पदार्थ यहाँ पे प्राप्त होते हैं, मतलब ऊपर से भी पदार्थ प्राप्त होते हैं और नीचे से भी, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों ओर से पदार्थ प्राप्त होते हैं और इसमें कुछ जैव पदार्थ भी होते हैं, जैव पदार्थ भी यहाँ पे पाए जाते हैं, ठीक है। आ, जो खनिज है, खनिज पदार्थ का यहाँ पे अपक्षयन स्पष्ट दिखाई देता है। अपक्षयन मतलब, अपक्षय हमने पढ़े थे, अपक्षयन मतलब होता है अपने ही स्थान पर, ठीक है। तो यहाँ पे काफ़ी जो है अपक्षयन स्पष्ट रूप से दिखाई देता है। ग संस्तर की अगर बात करें हम तो इस संस्तर की जो रचना है ढीली जनक सामग्री से होती है, ढीली जनक सामग्री से इसका निर्माण होता है। इसमें अगर देखें हम तो यह परत जो है मृदा निर्माण की प्रक्रिया में प्रथम अवस्था होती है। मृदा निर्माण की प्रक्रिया में फर्स्ट स्टेज होती है, ठीक है। और अंततः ऊपर की दो परतें इसी से बनती है, तो गा से ही खा बनेगी और का बनेगी, तो ये दोनों आप याद रख सकते हैं। इसके बाद घ की अगर बात करें, यानी कि हॉरिजॉन डी की अगर बात करें हम यहाँ पे, तो जो ऊपर की तीनों है क, ख और गा, तो ऊपर के तीनों संस्तरों के जो है नीचे एक चट्टान, मतलब ये जो चट्टान के रूप में पाई जाती है, ठीक है, ऊपर के तीनों संस्तरों के नीचे, और ये एक प्रकार से यहाँ पे जनक चट्टान इसको बोलते हैं। जनक चट्टान क्यों बोलते हैं भाई? गा जो घा है, घा से ही गा बना है, खा बना है और का बना है, तो इसको एक प्रकार से आधार या बेस हम बोल सकते हैं, बेस चट्टान या आधार चट्टान इसको बोल सकते हैं। और मृदा जिसका एक जटिल एवं भिन्न अस्तित्व है, सदैव मृदा वैज्ञानिकों को आकर्षित करती रही है। और इसके महत्व को समझने के लिए हम देख सकते हैं आवश्यक है कि जो मृदा वैज्ञानिक है, आ, मतलब एक प्रकार से अध्ययन इसका जो है वैज्ञानिक रूप से होना जरूरी है। तो ये संस्तर हमने देखे चार, क, ख, ग, घ, जो कि ऊपरी परत हमने देखे, उसका संक्रमण क्षेत्र देखें, ये जो है मृदा एक प्रकार से ऊपर के दोनों परत के निर्माण में सहायक होती है, और ये जो बेस चट्टान होती है तीनों परत के निर्माण में सहायक होती है। इसके बाद हम देखने देख सकते हैं मृदा निर्माण की प्रक्रिया के बारे में। तो मृदा निर्माण की प्रक्रिया के अंतर्गत हमको मुख्य रूप से देखिए अलग अलग प्रकार से देखने को मिलेंगे। तो जो मृदा का जो निर्माण है, हम देख सकते हैं मृदा का निर्माण चट्टानों से प्राप्त जो जैव पदार्थ है वह भूमि में पाए जाने वाले जो खनिज है उनसे होता है। तो हम यहाँ पर देख सकते हैं एक तो इसका जैव पदार्थ से निर्माण होता है, दूसरा देख सकते हैं हम जो भूमि में पाए जाने वाले जो भी जो खनिज है, ठीक है, इनके कारण क्या होता है, मृदा का निर्माण होता है। और मृदा निर्माण या मृदा जनन जो सर्वप्रथम एक प्रकार से अगर देखें तो हमने देखे थे ये किस पर निर्भर होती है, ये अपक्षयन पर निर्भर होती है। मृदा निर्माण की जो प्रक्रिया है वो अपक्षयन पर निर्भर होती है और अपक्षयी जो प्रवाह है वही मृदा के निर्माण की मूल प्रक्रिया होती है। इसके अलावा कारक की अगर बात करें तो मृदा निर्माण को प्रभावित करने वाले कुछ कारक है वो हम देख सकते हैं, जैसे हमने देखे थे मूल पदार्थ हमने देखे थे, ठीक है। उसके बाद हमने देखे थे स्थलाकृतिक जो मतलब यहाँ पे अगर अभी बात करें तो स्थलाकृतिक स्थलाकृति जो अलग अलग प्रकार की वो देख सकते हैं, जलवायु देख सकते हैं, जैविक क्रियाएं और कालावधि, ये सभी मृदा निर्माण को प्रभावित करने वाले कारक के रूप में जाने जाते हैं। तो इन सभी की अगर बात करें हम यहाँ पे तो यहाँ देखिए हमने यहाँ पे ये सभी चीज़ों के बारे में देखे। तो सबसे पहले बात करेंगे हम मूल पदार्थ की, ठीक है। तो मूल पदार्थ हम देख लेते हैं यहाँ पे। मूल मूल पदार्थ मतलब पेरेंट मटेरियल जिनको हम बोलते हैं इंग्लिश में अगर बात करें तो। तो अपक्षयी सेल जो होती है, या इसकी अगर बात करें तो मूल जो सेल है वो क्या होती है, अपने ही स्थान पर, अपने ही स्थान पर अगर, अगर वो रासायनिक और भौतिक क्रियाओं से क्या हो जाए, टूट फूट जाए या एक प्रकार से वो उसका एक प्रकार से निक्षेपण हो जाए अपने ही स्थान पर, तो उसको एक प्रकार से क्या बोलते हैं, अपक्षयी सेल बोलते हैं। इसके अलावा अगर बात करें खनिज एवं रासायनिक संयोजन की तो मृदा निर्माण मलबा के आकार व मलबा के कणों का विन्यास तथा सेल के निक्षेप के जो खनिज एवं रासायनिक संयोजन है उस पर निर्भर करती है, ठीक है। ये इस पर काफ़ी यहाँ पे निर्भर होती है। इसके अलावा अपक्षयन की प्रकृति की अगर बात करें तो इसके अंतर्गत जो है जो अपक्षयन की प्रकृति एवं उसकी दर है तथा जो आवरण है, आवरण की जो गहराई है और या मोटाई, ये सभी तत्व इसके अंतर्गत शामिल होते हैं मूल पदार्थ के अंतर्गत। फिर अगर बात करें हम, अगर यहाँ पे जो मृदा है बहुत नई होती है, नई अवस्था में होती है, तो हम बोल सकते हैं वो क्या होती है, परिपक्व नहीं है। अगर कोई नई मृदा है तो वो उत्पादन के लिए परिपक्व है क्या, नहीं है, ठीक है। तो नई मृदा को यहाँ पर परिपक्व नहीं माना गया, यानी कि यंग जो अवस्था है उसमें उसको परिपक्व नहीं माना जाता है। तब तक जो है मतलब मृदा को परिपक्व कब माना जाता है, जब तक कि सेलों के जो प्रकार है उसमें घनिष्ठ संबंध न हो, ठीक है। तो नूतन अवस्था वाली जो मृदा है उसको परिपक्व नहीं माना जाता है। फिर कुछ चूना क्षेत्र होते हैं, चूना क्षेत्र में भी अपक्षयन की प्रक्रिया विशिष्ट एवं विचित्र रूप से होती है और वहाँ जो होती है मिट्टी या मूल सेलों से स्पष्ट संबंध दर्शाती है। तो ये मूल पदार्थ के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें थी। दूसरी है स्थलाकृति, या हम बोल सकते हैं उच्चावच की बात करें जिसे हम रिलीफ बोलते हैं, ठीक है।
तो ये मुख्य रूप से दूसरा निष्क्रिय नियंत्रक इसको बोला जाता है, यानी कि मूल जो शैल है उसकी भांति स्थलाकृति भी एक दूसरा एक प्रकार से निष्क्रिय नियंत्रक कारक के रूप में जाना जाता है। तीव्र ढाल एवं निम्न ढाल की अगर बात करें तो यहाँ पे तीव्र ढाल पर जो मृदा है छिछली व सपाट एवं उच्च क्षेत्रों में गहरी और मोटी होती है, जबकि निम्न ढाल की अगर बात करें तो निम्न ढाल में यहाँ पे अपरदन मंद एवं जल का परिश्रवण होता है, उसका अच्छा रहता है और मृदा निर्माण बहुत ही अनुकूल होती है। समतल क्षेत्र की अगर बात करें, समतल क्षेत्रों में जो चीका मिट्टी होती है, ठीक है, चीका मिट्टी के मोटे स्तर का जो विकास है वो हो सकता है तथा जैव पदार्थ के अच्छे एकत्रीकरण के साथ मृदा का रंग भी क्या होता है, गहरा हो सकता है। मध्य अक्षांश की अगर बात करें हम यहाँ, तो मध्य अक्षांश के दक्षिण की ओर जो है सूर्य की किरणों से ढके ढालों की वनस्पति एवं मृदा की दशा भिन्न होती है तथा उत्तर की ओर ठंडे नम दशाओं वाले जो ढाल है उस पर जो है अन्य प्रकार की मिट्टी या वनस्पति मिलती है। तो दोनों में, उत्तर और दक्षिण में हमको दोनों ही एक प्रकार से मृदा का जो है परिवर्तन देखने को मिलता है। नेक्स्ट बात करते हैं जलवायु की। तो जलवायु के अंतर्गत हम देख सकते हैं ये काफ़ी सक्रिय कारक है, मतलब मृदा निर्माण में एक काफ़ी महत्वपूर्ण सक्रिय कारक है और मृदा के विकास में एक प्रकार से संलग्न कुछ जलवायु तत्व है, उनकी अगर बात करें तो हम वर्षा के रूप में देख सकते हैं बाष्पीकरण की जो बारंबारता है वो अवधि है, आर्द्रता है, तापक्रम में मौसमी एवं दैनिक भिन्नता, ये सभी जलवायु तत्व के रूप में जाने जाते हैं मृदा निर्माण में। कुछ जैविक क्रिया होती है मृदा निर्माण के संबंध में जो कारक है उसमें, तो जैविक क्रियाओं के अंतर्गत हम देख सकते हैं जो है विभिन्न जो सजीव जीव है वो प्रकृति में विद्यमान जैविक क्रियाएं होती है, ठीक है, जैविक एवं अजैविक जो घटक होते हैं उनके साथ अभिक्रिया करते हैं। मतलब सिंपल रूप से आप बोल सकते हैं जैविक क्रियाओं के अंतर्गत क्या होता है, विभिन्न सजीव जो होते हैं जीव प्रकृति में विद्यमान जो जैविक एवं अजैविक घटक है उनके साथ क्या करते हैं, उनके घटकों के साथ अभिक्रिया करते हैं और मृदा में जो उपस्थित जैव पदार्थ होते हैं, नाइट्रोजन स्थिरीकरण तथा जो नमी धारण करने की क्षमता होती है आदि प्रक्रियाओं में भी ये सहायक होते हैं। इसके अलावा जैविक अम्ल की अगर बात करें तो कुछ जैविक अम्ल जो कि ह्यूमस बनाने में भी ह्यूमस बनाने की अवधि को भी निर्मित करते हैं, वे मृदा के मूल पदार्थों के खनिजों के एक प्रकार से विनियोजन में सहायता करते हैं जैविक अम्ल। इसके अलावा जैविक क्रियाओं की गहनता की अगर बात करें तो ये भी क्या होती है, मृदा निर्माण को काफ़ी प्रभावित करती है। आर्द्र उष्ण और भूमध्य रेखीय जलवायु की बात करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं हम, देखिए यहाँ पे जो बैक्टीरियल वृद्धि एवं जो क्रिया है वो सघन हो सकती हैं तथा जो मृत वनस्पति शीघ्रता से ऑक्सीकृत हो, हो जाती है, जिससे क्या होती है मृदा में ह्यूमस की मात्रा बहुत कम रह जाती है। बैक्टीरिया एवं मृदा के जीव की अगर बात करें तो ये जो हवा से गैसीय नाइट्रोजन प्राप्त कर उसे क्या करते हैं, रासायनिक रूप में परिवर्तित कर देते हैं और जिसका जो होता है पौधों द्वारा क्या होता है, पौधों द्वारा उपयोग किया जा सकता है। इस प्रक्रिया को नाइट्रोजन स्थिरीकरण, इसको मतलब हम एक प्रकार से बोल सकते हैं। इसी के अंतर्गत हम एक चीज़ देखते हैं, मतलब जो नाइट्रोजन से संबंधित है, इसकी अगर बात करें हम यहाँ पे तो जो राइजोबियम है वो आपने सुना होगा।
राइजोबियम सुना होगा, ठीक है। तो ये एक प्रकार का बैक्टीरिया होता है जो कि तंतु वाले जो पौधे होते हैं, तंतु वाले मतलब जैसे कि जो दाल वाले पौधे हम बोल सकते हैं, चना है, सोयाबीन है, उसके नीचे आप जड़ों में देखे होंगे एक प्रकार से छोटी छोटी गांठ आपको मिलती है, तो उसके अंतर्गत वही हम बोल सकते हैं राइजोबियम देख सकते हैं। तो ये पौधे जो होते हैं उनकी जड़ में ग्रंथिका में रहता है तथा जो है होस्ट के रूप में यानी कि मेजबान पौधे के लिए लाभकारी नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करता है। ये नाइट्रोजन उसमें एक प्रकार से नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करने का काम राइजोबियम के द्वारा किया जाता है। साथ ही हम देख सकते हैं चींटी है, दीमक है, केंचुआ है, ये सभी जो कीट है उनका महत्व क्या होता है, मैकेनिकल अर्थात अभियांत्रिक होता है। मृदा निर्माण में ये महत्वपूर्ण होते हैं क्योंकि मृदा को बार बार ऊपर नीचे करते हैं जो के एक प्रकार से जो जीव होते हैं, और केंचुआ जो है क्या करते हैं, मृदा को खाते हैं, ये आपने देखा होगा। उनके शरीर से निकलने वाली मृदा जो होती है क्या होती है, रसायन में परिवर्तित हो जाती है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। तो ये भी मृदा निर्माण में यहाँ सहायक होते हैं बैक्टीरिया एवं जीव जो मृदा हो उसके अंतर्गत। काल अवधि की अगर बात करें, काल अवधि मृदा निर्माण में हम देखें तो तीसरा महत्वपूर्ण कारक इसको बोला जाता है। और मृदा निर्माण की प्रक्रिया में लगने वाली जो अवधि है, मृदा की परिपक्वता एवं उसकी पार्श्विका अर्थात प्रोफाइल के विकास का निर्धारण यहाँ पे करती है। इसके अलावा देखें तो यहाँ पे हम देख सकते हैं आ, कुछ जो है तरुण एवं युवा जो है मृदा की अगर बात करें तो कुछ समय पहले जो निक्षेपित जलोढ़ मिट्टी या हिमानी टीलों से निर्मित जो मृदा है उसको हम तरुण या युवा मृदा बोल सकते हैं। तथा उनमें क्या होता है, संस्तर जो होरिजन्स होते हैं उनका अभाव होता है तथा कम विकसित संस्तर भी होते हैं। परिपक्वता की अगर बात करें तो मृदा के विकास या उसकी परिपक्वता के लिए क्या होता है, विशिष्ट काल अवधि यहाँ पे नहीं है, ठीक है। तो ये एक प्रकार से हमने देखे मृदा निर्माण को प्रभावित करने वाले कारक जो कि इंपॉर्टेंट थे। और एक चीज़ और इम्पोर्टेंट हम देख सकते हैं, आपको याद होगा हम मृदा दिवस एक प्रकार से यहाँ पे देखने को मिलता है, ठीक है। तो मृदा दिवस क्या होता है, विश्व लेवल पर मनाया जाता है, ठीक है, वर्ल्ड सॉइल डे, ठीक है, जो कि 2019 में मनाया गया और ये मनाया जाता है प्रत्येक 5 दिसंबर को, याद होगा आपको, ठीक है, विश्व मृदा दिवस। और 2019 के अंतर्गत अगर देखें तो इसकी थीम क्या थी, मृदा अपरदन को रोके हमारा भविष्य बचाए, ये आप थीम याद रख सकते हैं, ठीक है। साथ साथ में मैं जो है संबंधित टॉपिक से संबंधित काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें बताते चल रहा हूँ, तो उनको भी आप नोट करते चले ताकि बाद में जो है आपको एमसीक्यू के फॉर्मेट में अगर कोई क्वेश्चन बनता है तो वो आपको ध्यान में रहे। अब बात करते हैं मृदा का वर्गीकरण। तो मृदा का वर्गीकरण मुख्य रूप से अगर देखें तो दो वर्गों में बांटा गया है प्राचीन काल में अगर देखें तो एक उर्वर थी और एक ऊसर थी, ठीक है। उर्वर मतलब होता है जो उपजाऊ होती है और ऊसर मतलब होता है अनुपजाऊ होती है, ठीक है। प्राचीन काल का मृदाओं का वर्गीकरण हम बोल सकते हैं। और भारत के अंतर्गत एक संस्थान है जिसे हम बोलते हैं आई सी ए आर। आई सी ए आर मतलब भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद। इसके अनुसार अगर देखें तो राष्ट्रीय मृदा सर्वेक्षण ब्यूरो एवं भूमि उपयोग आयोजन संस्थान द्वारा दो संस्थान हैं, उनके द्वारा क्या होता है भारतीय मृदाओं पर अध्ययन मतलब बहुत जो है अध्ययन किए गए हैं।
आईसीआर के तत्वावधान में। और मृदा अध्ययन एवं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इसे जो है तुलनात्मक बनाने के प्रयास के अंतर्गत जो आईसीएआर है, इसने क्या है, भारतीय मृदाओं को उनकी एक प्रकार से प्रकृति और उनके गुणों के आधार पर वर्गीकृत किया है। यूएसए की अगर बात करें, यूएसए अर्थात संयुक्त राज्य अमेरिका की, तो इसके एक प्रकार से कृषि विभाग की मृदा जो वर्गीकरण पद्धति है इस पर आधारित है ये। एक और चीज़ आपको देखने को मिलेगी अभी जो है मृदा कार्ड योजना, मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना जो है, मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना ये देखने को मिली होगी आपको। इसकी शुरुआत जो हुई थी 2015 में, 2015 मतलब 19 फरवरी 2015 में राजस्थान के अंतर्गत अगर देखें तो राजस्थान मतलब जो सूरतगढ़ है राजस्थान के अंतर्गत, उसमें मिट्टी की खराब जो एक प्रकार से होती है उसकी गुणवत्ता की जांच करने तथा कृषि उत्पादकता को बढ़ाने के लिए इस योजना यानी कि मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना की शुरुआत यहाँ पर की गई थी। इस योजना के तहत अगर देखें तो 75% जो राशि है, 75% की जो राशि है वो केंद्र सरकार के द्वारा वहन की जाएगी। और इस योजना का जो ध्येय होगा, ध्येय होगा मतलब उद्देश्य, ध्येय वाक्य होगा वो स्वस्थ धारा और खेत हरा, ये इसका ध्येय वाक्य है। और इस कार्ड के अंतर्गत प्रत्येक चार वर्ष में, प्रत्येक चार वर्ष में हमको क्या होगा, नवीकरण, नवीनीकरण इसका करना पड़ेगा। मृदा स्वास्थ्य कार्ड के द्वारा जो है मिट्टी के मौजूदा पोषक तत्वों की स्थिति और फसल की दृष्टि से पोषक तत्वों और उर्वरकों की जो उर्वरकों की आवश्यकता है उसकी सिफारिश की जाएगी। मुख्य उद्देश्य क्या है इसका, उपयुक्त संसाधनों के उपयोग द्वारा उत्पादकता में सुधार लाना व किसानों की स्थिति को सुधारना, ये मुख्य उद्देश्य था। आ, मतलब अभी जो मृदा स्वास्थ्य कार्ड लॉन्च किया गया है उसके अंतर्गत देख सकते हैं हम। इसके अलावा अगर देखें हम यहाँ पे जो कार्ड है, कार्ड और प्रस्तावित खाद के लिए ऑनलाइन आवेदन हेतु एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर विकसित किया गया है और इसे प्रारंभ भी किया जा चुका है, ये भी आप याद रख सकते हैं। भारतीय जो कृषि अनुसंधान परिषद है आईसीएआर की बात करें हम तो संरचनात्मक मिट्टी और खनिज मिट्टी के रंग व संसाधनात्मक जो महत्व है उसके ध्यान को रखते हुए यहाँ पर भारत के अंतर्गत कुछ मिट्टियों के प्रकार इसके द्वारा दिए गए हैं। तो आपको याद रखना है किसके द्वारा विभाजित किए गए हैं ये मिट्टी के प्रकार, आईसीएआर के द्वारा, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के द्वारा। तो आठ प्रकार की मिट्टी हम देख सकते हैं यहाँ देखिए। पहली जो मुख्य रूप से है जलोढ़ मिट्टी, ठीक है, ये किस प्रकार से यहाँ पर बांटे गए हैं, उत्पत्ति, रंग, संयोजन तथा अवस्थिति के आधार पर। दूसरी मिट्टी काली मिट्टी, लाल पीली मिट्टी, लेटेराइट मिट्टी, शुष्क मरुस्थलीय मिट्टी, लवणीय व क्षारीय मिट्टी, पीट और दलदली मिट्टी और पर्वतीय मिट्टी। मतलब यहाँ जो है जलोढ़ मिट्टी की बात करें तो ये सबसे मुख्य है, काली मिट्टी है, लाल और पीली मिट्टी, लेटेराइट मिट्टी। इसके अलावा शुष्क और मरुस्थलीय मिट्टी की बात कर सकते हैं हम, लवणीय मिट्टी भी मिट्टी भी हम यहाँ देख सकते हैं, पीटमय और वन मृदाएं या पर्वतीय मृदाएं हम यहाँ पे देख सकते हैं। तो एक नज़र हम यहाँ पे देख लेते हैं। देखिए अगर पर्वतीय मिट्टी की अगर बात करें हम यहाँ पे, सबसे पहले देखते हैं जलोढ़ मिट्टी। जलोढ़ मिट्टी आप देख सकते हैं, ये मुख्य रूप से आपको उत्तर भारत के विशाल मैदान में आपको देखने को मिलेगी। अच्छा, क्यों देखने को मिलती है यहाँ पे? यहाँ इसलिए देखने को मिलती है क्योंकि काफ़ी नदियों का जो है, नदियों के द्वारा यहाँ पे अवसाद लाए जाते हैं। देखिए ये वाले क्षेत्र में आपको इतने वाले भाग में जलोढ़ मिट्टी यहाँ पे देखने को मिलेगी, ठीक है, और काफ़ी उपजाऊ होती है। दो प्रकार की जलोढ़ होती है, वो हम आगे देखेंगे। तो ये जो है नदियों के द्वारा लाए गए अवसाद के कारण सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र के द्वारा यहाँ पे बनाई जाती है, मतलब उसके अवसादों से निर्मित होती है। काली मृदा की अगर बात करें तो काली मृदा आपको मुख्य रूप से दक्कन के पठार में देखने को मिलेगी, ज्वालामुखी से जो निर्मित है, ठीक है। ये देखिए कपास की खेती के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। उसके बाद लाल मृदा की अगर बात करें तो लाल मृदा आपको देखने को मिलेगी, देखिए ये देखिए नीचे प्रायद्वीपीय पठार के नीचे आप देख सकते हैं ये वाले भाग में, देखिए झारखंड, इधर उड़ीसा वाले भाग में कुछ, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु वाले भाग में, कर्नाटक वाले भाग में, ये सारी जगह आपको लाल मृदा देखने को मिलेगी। लेटेराइट मृदा की अगर बात करें तो लेटेराइट मृदा आपको काफ़ी रूप में देखिए कहाँ देखने को मिलेगी, ये वाले भाग में। देखिए ये असम वाले भाग में, यहाँ पे आप देख सकते हैं, त्रिपुरा वाले, मेघालय भाग वाले भाग में आप देख सकते हैं, ठीक है, ये देखिए। और कुछ आपको यहाँ पश्चिम बंगाल, उड़ीसा वाले क्षेत्र में भी देखने को मिलेगी। यहाँ आप देख सकते हैं महाराष्ट्र, गोवा और कर्नाटक और केरल वाले भाग में भी आपको लेटेराइट मृदा देखने को मिलेगी। मुख्य रूप से अगर देखें तो समुद्र के किनारे हमको ये देखने को मिल रहा है। देखिए तमिलनाडु वाले क्षेत्र में भी ये देखने को मिलेगी। शुष्क व मरुस्थलीय मृदा आपको मुख्य रूप से आ, मतलब कंफर्म हो जाना चाहिए, ये थार के मरुस्थल अर्थात राजस्थान के क्षेत्र में देखने को मिलेगी। दूसरी चीज़ अगर बात करें वन व पर्वतीय मृदा की बात करें तो वन और पर्वतीय मृदा हमको कहाँ देखने को मिलेगी, हिमालय वाले क्षेत्र में। देखिए ऊपर वाले क्षेत्र में आपको वन और पर्वतीय मृदा यहाँ पे देखने को मिलेगी। कुछ क्षेत्र आपको सिक्किम वाला क्षेत्र देख सकते हैं और यह अरुणाचल प्रदेश वाला क्षेत्र देख सकते हैं। उसके बाद पीटमयी मृदा की अगर बात करें तो पीटमयी मृदा जो है देखिए ये आपको देखिए यहाँ पर राजस्थान का कुछ क्षेत्र देख सकते हैं, उत्तर प्रदेश के अंतर्गत यहाँ देख सकते हैं, देखिए गुजरात के अंतर्गत आप देख सकते हैं यहाँ पे, तो ये सभी पीटमयी मृदा है। अब लवण युक्त मृदा आपको कहाँ देखने को मिलेगी, मुख्य रूप से डेल्टाई क्षेत्र में। देखिए ये देखिए ये डेल्टाई क्षेत्र में नीचे देख सकते हैं आंध्र प्रदेश की तरफ, और यहाँ देख सकते हैं पश्चिम बंगाल की तरफ, और नीचे आप तमिलनाडु की तरफ भी देख सकते हैं। तो ये टोटल मिलाकर हमने देखे यहाँ पे आठ प्रकार की मृदा यहाँ पे देखने को मिलती है, ठीक है, जो कि आई सी ए आर का द्वारा डिफाइन की गई है, यानी कि भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के द्वारा ये डिफाइन की गई है। तो चलिए एक एक करके इनको जो है थोड़ी थोड़ी जानकारी इनके ले लेते हैं, ताकि हमारे लिए जो है एग्जाम के पॉइंट से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। तो देखिए यहाँ देख सकते हैं, देखिए जलोढ़ मृदा की बात करते हैं तो भारत के सर्वाधिक क्षेत्रों में ये पाई जाती है, यानी कि ये उत्तरी मैदानों और नदियों घाटियों में एक प्रकार से सर्वाधिक क्षेत्र में पाई जाने वाली मृदा है। जो देश के कुल क्षेत्रफल की अगर बात करें तो कुल क्षेत्रफल के यहाँ पे अगर देखें तो 40% में लगभग ये मृदा देखने को मिलती है, अर्थात हम बोल सकते हैं पंद्रह लाख पंद्रह लाख वर्ग किलोमीटर, ठीक है, इसमें इस क्षेत्र में विस्तृत है। इसके अंतर्गत अगर देखें तो यहाँ पे हमको पंजाब, असम, पंजाब से असम तक काफ़ी जो विशाल मैदानी क्षेत्र है, मतलब यहाँ देखें पंजाब से असम तक, ये देखिए काफ़ी मैदानी क्षेत्र हमको यहाँ देखने को मिलेगा। तो इस क्षेत्र में ये पाई जाती है। नर्मदा, ताप्ती, महानदी, गोदावरी, कावेरी जो नदियाँ हैं उनकी घाटी एवं केरल के तटवर्ती भागों में भी ये काफ़ी विस्तृत मात्रा में देखने को मिलती है। उसके बाद एक प्रकार से बोले तो ये निक्षेपित मृदाएं होती है, जिन्हें नदी घाटी जो होती है, नदियों के द्वारा ये जो सरिताएं होती है, नदी होती है, उनके द्वारा अपरदित किया जाता है, किया है। और यह मृदा जो हिमालय के तीन महत्वपूर्ण नदी, मतलब एक प्रकार से देखें तो किस किस के कारण, एक तो सिंधु, गंगा और एक है ब्रह्मपुत्र, ये तीन नदियों के फलस्वरूप मतलब जो निक्षेप इनके द्वारा लाए गए हैं, अवसाद लाए गए हैं, उनके कारण इसका निर्माण हुआ है, ठीक है। राजस्थान तथा गुजरात में भी ये फैली हुई है, यहाँ आप देख सकते हैं, ठीक है, इधर वाले क्षेत्र में। प्रायद्वीपीय प्रदेशों की अगर बात करें तो प्रायद्वीपीय प्रदेशों के जो पूर्वी तट है उसकी नदियों के द्वारा डेल्टा और जो नदियां हैं उनकी घाटियों में पाई जाती है। पूर्वी तटीय मैदान में अगर देखें तो हम देख सकते हैं, जैसे महानदी की अगर बात करें, गोदावरी की अगर बात करें, कृष्णा की बात कर सकते हैं और कावेरी, कावेरी, तो इन सभी के डेल्टाओं के किनारे भी हमको देखने को मिलता है। इसका रंग मुख्य रूप से कैसा होता है, हल्का धूसर होता है, हल्का धूसर और जो है एक प्रकार से राख धूसर जैसा होता है। इसका रंग जो है निक्षेपण की गहराई, जलोढ़ के गठन और निर्माण में हल जो लगने वाला जो समय अवधि उस पर निर्भर करता है। उर्वरता की अगर बात करें तो जलोढ़ मिट्टी की उर्वरता काफ़ी अधिक होती है, ठीक है, इसलिए जलोढ़ मृदा वाले क्षेत्र में गहन कृषि की जाती है। जन, जनसंख्या का घनत्व भी है अधिक पाया जाता है, यानी कि इस क्षेत्र में जनसंख्या का घनत्व काफ़ी अधिक मात्रा में देखने को मिलता है। इसके अलावा जलोढ़ मृदा का जो गठन है, गठन की अगर बात करें हम यहाँ पे तो जो बलुई जो दोमट होती है, बलुई दोमट से जो चिकनी होती है, एक प्रकार से एक प्रकार से इसका गठन जो होता है बलुई दोमट से चिकना होता है। इस मिट्टी में एक प्रकार से अगर देखें तो हमको पोटास, फास्फोरस और अम्ल और चूना, साथ में जैविक पदार्थ प्रचुर मात्रा में देखने को मिलता है। किंतु अगर बात करें हम नाइट्रोजन की, तो नाइट्रोजन की मात्रा तथा ह्यूमस की मात्रा ये काफ़ी कम मात्रा में देखने को मिलती है, तो ये आप ध्यान में रख सकते हैं। मतलब ये बलुई चिकनी होती है, ठीक है, पोटा एक प्रकार से देखें तो पोटास, फास्फोरस, अम्ल और चूना जैविक पदार्थ ये काफ़ी हाई मात्रा में रहते हैं, नाइट्रोजन और ह्यूमस काफ़ी कम मात्रा में रहते हैं, ठीक है। जो उच्च भूमियों में अपरिपक्व एवं निम्न भूमियों में परिपक्व होती है, एक प्रकार से इसकी परिच्छेदिका होती है। पश्चिम से पूर्व की ओर अगर बात करें तो इनमें बालू की जो मात्रा है वो कैसी होती है, घटते जाती है, ठीक है। और इस मृदा में रेत, गाद और मृत्तिका के विभिन्न अनुपात पाए जाते हैं। इसके अलावा बलुई दोमट मृदा की अगर बात करें तो इसकी जलधारा जो जलधारण क्षमता है कैसी होती है, कम होती है, क्योंकि इसमें रेत के कण भारी मात्रा में पाए जाते हैं। रेत से क्या होता है, पानी रिस जाता है।
और सामान्यतः अगर बात करें हम यहाँ पे तो देखिए दोमट मिट्टी जो होती है, दोमट मिट्टी में चालीस प्रतिशत हमको बालू के कण देखने को मिलते हैं, ठीक है, चालीस प्रतिशत हमको चिकने कण देखने को मिलते हैं और बीस प्रतिशत यहाँ पे गाद देखने को मिलती है। जलोढ़ मिट्टी में मुख्य रूप से फसल हमको क्या देखने को मिलती है, गेहूं देखने को मिलती है, गन्ना देखने को मिलता है, उसके बाद जूट, कुछ मात्रा में कपास देखने को मिलता है, तिलहन भी देख सकते हैं, एवं कुछ सब्जियों वाली जो कृषि है वो भी यहाँ पे देखने को मिलती है। सूखे क्षेत्र की जो मृदाएं होती है अधिक क्षारीय होती है यहाँ पे, निम्न और जो मध्य गंगा के मैदान है और जो ब्रह्मपुत्र घाटी है इसमें ये मृदाएं अधिक दोमट और मृण्मय होती है। गंगा के ऊपरी भागों की बात करें और मध्यवर्ती मैदान में तो बांगर और खादर दो प्रकार से देखने को मिलती है, ठीक है, इनके बारे में तो मैंने विस्तार से बता दिया हूँ, ठीक है, बांगर और खादर क्या होती है। देखिए बांगर मतलब होता है एक समय पहले बहुत अधिक बाढ़ आई होगी, वहाँ पे जो अवसाद है उसका वितरण हो गया है, ठीक है, मतलब जरूर मिट्टी वो आ गई है, परंतु बाद के समय में वहाँ पर उठाव के कारण जो बाढ़ है इधर दूसरे क्षेत्र में आने लगी, इधर क्षेत्र नहीं आ रही, तो जो बहुत समय पहले जो क्षेत्र में बाढ़ आई थी वहाँ की जो मृदा है वो बांगर कहलाएगी, और जो नए क्षेत्र जहाँ प्रतिवर्ष बाढ़ आती है वहाँ की मृदा खादर कहलाएगी। तो ये दोनों चीज़ आपको पता होनी चाहिए। चलिए आगे देखते हैं अब हम जो दूसरी मृदा है, दूसरी मृदा मतलब काली मृदा की बात करते हैं। तो काली मृदा की अगर बात करें हम यहाँ पे तो काली मृदा का जो निर्माण है वो हमको मुख्य रूप से देखने को मिलता है ज्वालामुखी से। ज्वालामुखी से जो लावा निकलता है, ठीक है, उसके विस्फोट, जो लावा ज्वालामुखी विस्फोट से निकले जो लावा है उसके ठंडा होने के कारण क्या होता है, बेसाल्ट लावा के अपक्षय, बेसाल्ट लावा के अपक्षय या टूट फूट के कारण क्या होता है, लावा एक प्रकार से जो लावा मिट्टी है जिसे हम काली मिट्टी का नाम दे सकते हैं, तो ये मात्रा देखने को मिलती है। मुख्य रूप से हमको दक्कन ट्रैप और जो मालवा का पठार है एक प्रकार से आ, मतलब जो दक्कन का ट्रैप है, देखिए ये वाला क्षेत्र हम देख सकते हैं, ठीक है, ये वाले क्षेत्र में देखने को मिलती है। तो दक्कन के ट्रैप में या मालवा के पठार जो है इसी मिट्टी के अंतर्गत आता है, और गोदावरी और कृष्णा नदी के ऊपरी भाग में भी हमको ये मिट्टी देखने को मिलती है। इसके अलावा अगर देखें तो उत्तर पश्चिमी भाग में गहरी काली मृदा भी पाई जाती है, और ये जो मृदाएं होती है इसमें अगर देखें विशेष रूप से जो क्षेत्र होता है इसका जो गुजरात वाला क्षेत्र है, ठीक है, गुजरात वाले क्षेत्र में देखने को मिलेगी, महाराष्ट्र वाले क्षेत्र में देखने को मिलेगी, मध्य प्रदेश वाले क्षेत्र में, खास करके पश्चिमी मध्य प्रदेश, ठीक है, पश्चिमी क्षेत्र में, उड़ीसा वाले क्षेत्र में, कर्नाटक वाले क्षेत्र में, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, राजस्थान, ये सभी क्षेत्र में, छत्तीसगढ़ वाले क्षेत्र में, ये सभी क्षेत्र में हमको ये जो मृदा है काली मृदा ये देखने को मिलती है। इसके अलावा अगर देखें रासायनिक दृष्टि से अगर देखें इसमें काफ़ी मात्रा में तत्व होते हैं, जैसे लोहा की बात कर सकते हैं हम, चूना की बात कर सकते हैं, कैल्शियम, इसके अलावा जो है पोटास, एल्यूमिनियम, मैग्नीशियम, ये काफ़ी प्रचुर मात्रा में देखने को मिलते हैं। इसके अलावा नाइट्रोजन अगर बात करें हम, फास्फोरस और जैविक पदार्थ अर्थात ह्यूमस, इसकी कमी इसमें देखने को मिलती है। मृण्मय और गहरी जो मृदा होती है आमतौर पर काली मृदा जो होती है, इस प्रकार से हम देख सकते हैं, ठीक है। अपारगम्य मृदा इसको बोल सकते हैं हम। ये मृदा गीली होने पर फूल जाती है और चिपचिपी हो जाती है, परंतु अगर सूख जाती है, सूख जाने के पश्चात देखिए इस प्रकार से इसमें दरारें देखने को मिलती है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं काली मृदा में सूखने के पश्चात काफ़ी दरारें देखने को मिलती है और एक प्रकार से जो चौड़ी दरारें वो बन जाती है। इसके अलावा देखें नमी धारण करने की जो क्षमता होती है इसकी, मतलब एक प्रकार से बहुत महीन कण अर्थात मृतिका से ये बनी होती है, जिसके कारण नमी धारण करने की क्षमता इसमें अधिक देखने को मिलती है, ठीक है। इसके अलावा अगर देखें तो इसका जो रंग होता है, रंग की अगर बात करें तो काला रंग इसका होता है। और काला रंग किसके कारण होता है? काला रंग होता है टेटेनिफेरस। टेटेनिफेरस जो मैग्नाइट होता है, मैग्नेटाइट, टेटेनिफेरस मैग्नेटाइट एवं जो जीवांश होता है, जीवांश मतलब ह्यूमस की उपस्थिति के कारण ये काला रंग इसमें होता है। इस मिट्टी का जो रंग है गहरे काले से लेकर हल्के काले तथा एक प्रकार से भूरी मिट्टी तक भी हो सकता है। मुख्य फसल की अगर बात करें हम यहाँ पे तो मुख्य रूप से ये आपको याद रखना है, ये कपासी फस कपासी मिट्टी भी कहलाती है, कपासी मृदा इसको बोला जाता है। कपास की खेती के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है, तो आपको क्षेत्र याद रखना है। देखिए ये वाला काली मिट्टी वाला। लाल और पीली मृदा की अगर बात करें तो लाल और जो पीली मृदा है वो हम देख सकते हैं। देखिए कौन से क्षेत्र में देखने को मिलेगी, ये देखिए, ये आप देख सकते हैं, ये वाला क्षेत्र आप देख सकते हैं। देखिए प्रायद्वीपीय पठार का भाग है, इतने क्षेत्र में आपको देखने को मिलेगी, तो आपको ध्यान रखना है। ये देखिए ये वाला क्षेत्र। चलिए इसके बारे में कुछ चीज़ें जान लेते हैं। तो जो लाल और पीली मृदा, रेड एंड येलो सॉइल जिसे बोलते हैं, इसका निर्माण जो होता है, निर्माण की अगर बात करें हम तो जलवायुविक जो एक प्रकार से परिवर्तन होते हैं, जलवायुविक जो परिवर्तन होती है उसके परिणाम स्वरूप क्या होता है, रवेदार एवं कायंत्रित शैल, कायंत्रित शैल ती, तीसरे नंबर की सेल होती है, उसके विघटन एवं वियोजन से जो होता है इसका निर्माण होता है। और इस मिट्टी में एक प्रकार से अगर देखें तो हमको लोहा प्लस सिलिका इसकी प्रधानता देखने को मिलती है। इसके बाद इसका रंग अगर देखें तो रंग इसका कैसा होता है, लाल, और किसके कारण लाल होता है याद रखना, ये क्वेश्चन आता है।
लोह ऑक्साइड के कारण इसका रंग लाल होता है। लोह ऑक्साइड की उपस्थिति के कारण लाल लाल और पीली मिट्टी का रंग कैसा होता है? लाल होता है, लेकिन जल योजित रूप में यह पीली दिखाई देती है, इसलिए इस मृदा को लाल और पीली मृदा भी कहा जाता है। लाल जो मृदा है उसका विकास अगर देखें तो यहाँ पे हमको दक्कन के पठार के पूर्वी एवं दक्षिणी भाग में देखने को मिलेगा। ये देखिए पूर्वी एवं दक्षिणी भाग में ये देखने को मिलेगा, जहाँ पर रवेदार अग्नि चट्टान पाई जाती है। और पश्चिमी घाट की अगर बात करें, पश्चिमी घाट मतलब ये वाला भाग हम देख सकते हैं, ठीक है। तो इसमें गिरिपथ मतलब जो किनारे वाला क्षेत्र है उसमें एक लंबी पट्टी के रूप में ये लाल जो दोमट मृदा है वो हमको देखने को मिलती है। उड़ीसा और छत्तीसगढ़ वाले क्षेत्र में हमको यहाँ पर देखिए मतलब जो जो पीली और लाल मृदा है वो उड़ीसा और छत्तीसगढ़ के जो कुछ क्षेत्र है उसमें भी हमको देखने को मिलती है, ठीक है। यहाँ जो है मुख्य रूप से यहाँ देख सकते हैं हम, ठीक है, ये वाले क्षेत्र में, और यहाँ पे उड़ीसा वाले क्षेत्र में भी हम देख सकते हैं, ठीक है। ये तो गुजरात वाला क्षेत्र है, इधर नहीं मिलेगी, यहाँ पे देख सकते हैं उड़ीसा और छत्तीसगढ़ वाले क्षेत्र में यहाँ देखने को मिलती है। और प्रकृति इसकी देख सकते हैं हम, जो मृदा है एक प्रकार से किस प्रकृति की होती है, हम बोल सकते हैं अम्लीय प्रकृति की ये होती है। इसमें एक प्रकार से अगर देखें तो नाइट्रोजन, फास्फोरस और ह्यूमस इसकी कमी देखने को मिलती है और ये मृदा एक प्रकार से अनुर्वर या अर्थात हम बोल सकते हैं बंजर भूमि के रूप में भी पाई जाती है। इसके अलावा आ, कुछ अगर देखें तो यहाँ पे देखिए जो हम अगर देखें तो उच्च भूमियों में इन मिट्टियों की परत जो होती है काफ़ी महीन होती है तथा ये जो है बजरी युक्त बली जो पथरीली एवं छिद्रयुक्त होती है। इसके अलावा बाजरे जैसी जो फसल है, मतलब मुख्य रूप से जो फसल है बाजरे की फसल के लिए उपयुक्त होती है, ठीक है, मोटे अनाज बोल सकते हैं, मोटे अनाज के लिए उपयुक्त होती है। और अगर निम्न घाटियों की बात करें तो निम्न घाटियों में गहरी उर्वर एवं गहरे रंग की होती है। तो यहाँ पे हमको निम्न घाटियों में कपास की खेती भी इसके अंतर्गत देखने को मिलती है, गेहूं की खेती, तंबाकू की खेती, दाल की खेती, ज्वार, मोटे अनाज, ये सभी फसलों की यहाँ पे खेती देखने को मिल सकती हैं। क्षेत्र अगर देखें भारत में तो हमको तमिलनाडु वाले क्षेत्र में देखने को मिलती है, कर्नाटक वाले क्षेत्र में देखने को मिलती है, महाराष्ट्र वाले क्षेत्र में, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश के पूर्वी भाग, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, झारखंड, इन सभी में व्यापक क्षेत्रों में हमको देखने को मिलती है। पश्चिम बंगाल की अगर बात करें तो पश्चिम बंगाल के दक्षिणी जो क्षेत्र है यानी पश्चिम बंगाल में दक्षिणी उत्तर प्रदेश तथा राजस्थान के कुछ क्षेत्रों में भी ये हमको देखने को मिलती है। तो ये तो हो गई लाल और पीली मृदा के बारे में। अब हम बात करते हैं लेटराइट मृदा की बात करते हैं। तो लेटराइट जो सॉइल है उसके बारे में देख लेते हैं, इसका निर्माण देखते हैं। पहले तो देख लेते हैं लेटराइट जो सॉइल है वो कहाँ पाई जाती है। लेटराइट सॉइल जो है मुख्य रूप से देखिए पश्चिमी घाट में आप देख सकते हैं ये वाले क्षेत्र में, कुछ आप तमिलनाडु वाला क्षेत्र में देख सकते हैं, कुछ आप देखिए यहाँ पे पश्चिम बंगाल वाला क्षेत्र, और यहाँ आप देख सकते हैं देखिए ये पूर्वोत्तर राज्यों में।
अब यहाँ अगर बात करें हम लेटराइट मृदा की, तो इसके बारे में देखते हैं निर्माण की। तो देखिए निर्माण इसका कैसे होता है। सबसे पहले बात करते हैं लेटेराइट जो शब्द है वो कहाँ से आया। ये एक लेटिन भाषा का शब्द है, ठीक है, लेटिन शब्द है जिसको बोलते हैं लेटर। लेटर से बना है, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है ईंट। मतलब इसका जो इस मृदा का जो प्रयोग है मुख्य रूप से किस किसका किसको बनाने में प्रयोग होता है, ईंट बनाने में। तो याद रखना ये चीज़ें। और निर्माण कैसे होता है इसका, निर्माण होता है मानसूनी जो जलवायु होती है, मानसूनी जलवायु की आर्द्रता और जो होती है उसकी शुष्कता, उसमें क्रमिक परिवर्तन होता है। मतलब इसमें अगर परिवर्तन होता है, ठीक है, मानसूनी जलवायु की आर्द्रता और शुष्कता में क्रमिक रूप से परिवर्तन होता है, तो उससे उत्पन्न विशिष्ट परिस्थितियों में इसका निर्माण होता है। इसमें एक प्रकार से देखें तो आयरन और सिलिका की मात्रा, ठीक है, आयरन और सिलिका की मात्रा जो होती है बहुत अधिक होती है। इसके अलावा अगर बात करें हम यहाँ देखिए जो चूना और सिलिका है निक्षालित हो जाते हैं इसमें वर्षा के साथ में, तथा लोहे के जो ऑक्साइड और एल्यूमिनियम की यौगिक इससे भरपूर मृदा शेष रह जाती है यहाँ पे। ये कैसे होते हैं, निक्षालित हो जाते हैं, मतलब निक्षालित हो जाते हैं मतलब नीचे वाली जो संस्था है उसमें चले जाते हैं। इसके अलावा जो विकास इसका अगर देखें लेटराइट मृदा उच्च तापमान और अत्यधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में देखने को मिलती है, मतलब तापमान भी अधिक होना चाहिए और वर्षा भी अधिक होना चाहिए। इन क्षेत्रों में ये इनका विकास देखने को मिलता है, जो कि उष्णकटिबंधीय भारी वर्षा के कारण तीव्र निक्षालन का परिणाम होती है। ठीक है, कणों के आधार पर जो मिट्टियाँ है उसको अलग अलग प्रकार से हम बांट सकते हैं। विभाजन इसका किस किस प्रकार से, एक तो होती है आ, कौन सी मृदा, एक होती है भूजलीय मृदा, उसके बाद होती है गहरी लाल लेटेराइट और एक होती है श्वेत या सफ़ेद। तो ये तीन होती है, तीन प्रकार से इसको बांटा जा सकता है। ठीक है, तो जो गहरी लाल लेटेराइट होती है उसमें लोहा ऑक्साइड और पोटास की मात्रा अधिक होती है, और श्वेत की अगर बात करें तो श्वेत में उर्वरता कम होती है। फिर उसके बाद भूजलीय वाली देखें तो लेटेराइट मृदा का लाल रंग जो होता है लोहे ऑक्साइड के कारण यहाँ पे होता है, देखे हमने। और ये मिट्टी जो होती है सामान्यतः लोहे और एल्यूमिनियम में समृद्ध होती है, जबकि इनमें जो होता है नाइट्रोजन, चूना एवं जैविक पदार्थों की कमी देखने को मिलती है। अब बात करते हैं यहाँ पे ह्यूमस की मात्रा की। तो ह्यूमस की मात्रा इसमें कम देखने को मिलती है क्योंकि इन क्षेत्रों में तापमान व वर्षा की मात्रा अधिक होने के कारण क्षारीय जो तत्व है वह ह्यूमस जल के साथ घुल कर क्या हो जाते हैं, नीचे की परतों में चले जाते हैं। उर्वरता की अगर बात करें तो ये जो मिट्टी होती है इसमें कम उर्वरता देखने को मिलती है क्योंकि ह्यूमस नहीं है तो उर्वरता कम होगी, किंतु उर्वरकों के प्रयोग से इनके जो है मतलब एक प्रकार से उर्वरता में सुधार किया जा सकता है। और ख़ास करके फसल की अगर बात करें तो फसल इसमें मुख्य रूप से अगर देखें तो यहाँ पे जो कपास है, ठीक है, चावल है, रागी है, गन्ना, दाल, चाय, कहवा, ये सभी यहाँ पे देखने को मिलते हैं।
तमिलनाडु की अगर बात करें हम, तमिलनाडु ये वाला क्षेत्र, ठीक है, तमिलनाडु और साथ में कुछ आंध्र प्रदेश की अगर बात करें और केरल की, तो यहाँ लाल लेटेराइट जो मृदा है वहाँ पे क्या होता है, काजू की फसल यहाँ पर देखने को मिलती है। मृदा संरक्षण की उचित तकनीक अपनाकर यहाँ पे जो होता है कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु में इसमें क्या होती है, चाय की और कॉफ़ी जो है, चाय और कॉफ़ी की खेती यहाँ पे की जाती है। इसके अलावा विकास जो है मृदा, मतलब अगर देखें तो इस मृदा का विकास मुख्य रूप से हमको कहाँ देखने को मिलता है, प्रायद्वीपीय पठार के ऊंचे क्षेत्रों में देखने को मिलता है, मुख्य रूप से सह्याद्री वाला क्षेत्र, ये वाला क्षेत्र आप देख सकते हैं। पूर्वी घाट, राजमहल की पहाड़ियाँ, ये देखिए राजमहल की पहाड़ियाँ पूर्वी घाट में ये देखने को मिलता है। सतपुड़ा विंध्य और महाराष्ट्र, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, उड़ीसा, इन पहाड़ी क्षेत्रों में भी हमको कुछ कुछ भागों में ये देखने को मिलती है। कौन सी मृदा? लेटेराइट मृदा। अब बात करते हैं शुष्क मृदा की। तो शुष्क मृदा अगर देखें हम तो यहाँ देख सकते हैं शुष्क और मरुस्थलीय मृदा हमको यहाँ देखने को मिलती है, ठीक है। तो इसके बारे में देख लेते हैं। इन मृदाओं का रंग जो होता है लाल तथा किशमिशी प्रकार का होता है, लाल होता है इनका रंग होता है। सामान्यतः है इनकी जो संरचना इसमें बलुई बलुई और प्रकृति में लवणीय होती है, ठीक है, और लवणीय प्रकार इनका होता है। नमक की मात्रा की अगर बात करें तो कुछ क्षेत्रों की जो मृदा है उसमें नमक की मात्रा इतनी अधिक होती है कि इनमें जो है पानी को बाष्पीकृत करने करके जो है नमक प्राप्त किया जा सकता है, ठीक है। यहाँ पे जो ये वाला क्षेत्र है यहाँ पे बाष्पीकृत करके नमक को प्राप्त किया जा सकता है, काफ़ी लवणीय होती है, नमक की मात्रा अधिक बोल सकते हैं हम। और अगर बात करें नमी और ह्यूमस की, तो यहाँ पे अगर बात करें देखिए शुष्क जलवायु और उच्च तापमान एवं तीव्र गति से बाष्पीकरण की, तो इन कारणों से क्या होता है, मृदा में नमी और ह्यूमस की मात्रा कैसी होती है, काफ़ी कम मात्रा में होती है राजस्थान के अंतर्गत। इनमें नाइट्रोजन अपर्याप्त और फास्फेट जो फास्फेट होता है वो सामान्य मात्रा में होता है, मतलब जो नाइट्रोजन होता है वो नहीं होता और जो फास्फेट होता है वो सामान्य मात्रा में यहाँ पे पाया जाता है। तथा नीचे की ओर जो है चूने की मात्रा में वृद्धि होने के कारण जो निचले संस्तर है उनमें कंकड़ की जो परत है वो पाई जाती है। इसके अलावा पानी का जो रिसाव की अगर बात करें हम तो मृदा की जो तली है यानी कि जो संस्तर है उसमें कंकड़ की परत बनने के कारण पानी का रिसाव यहाँ पे सीमित हो जाता है यानी कि कम हो जाता है। इसलिए सिंचाई किए जाने पर इन मृदाओं में पौधों की सतत वृद्धि के लिए पर्याप्त नमी हमेशा देखने को मिलती है, ठीक है। इसके अलावा अगर देखें तो विकास जो होता है इन मृदाओं का विशिष्ट विकास जो होता है शुष्क जो स्थलाकृति होती है, शुष्क स्थलाकृति वाले जो पश्चिमी राजस्थान मतलब ये वाला भाग अगर देखें तो इसमें विकसित हुई है और ये एक प्रकार से अनुर्वर होती है। अनुर्वर का मतलब होता है अनुपजाऊ, ठीक है, क्योंकि इसमें ह्यूमस एवं जैव पदार्थ काफ़ी कम मात्रा में पाए जाते हैं। तो आपने देखा शुष्क मृदा के बारे में। अब बात कर लेते हैं मरुस्थलीय मृदा, जो कि इसी के अंतर्गत हम देख रहे थे अभी। तो इसको दो कैटेगरी में डिवाइड कर दिया गया है, एक तो शुष्क और मरुस्थलीय, मतलब दोनों एक ही थी, परंतु मरुस्थलीय मृदा को हम अलग से पढ़ रहे हैं जिसे हम डेजर्ट सॉइल बोलते हैं। तो इन मृदाओं का रंग कैसा होता है, एक तो लाल होता है और एक होता है भूरा।
जो सामान्यतः रेतीली से बजरी युक्त और लवणीय होती है, मतलब एक प्रकार से रेतीली भी हो सकती है और लवणीय भी हो सकती है। इनमें अगर देखें तो इनमें जैविक पदार्थ जो होता है तथा नाइट्रोजन उसकी कमी होती है, ठीक है। तो यहाँ पे एक तो जैविक पदार्थ और जो नाइट्रोजन होता है उसकी कमी हमको देखने को मिलती है। इसके अलावा कैल्शियम कार्बोनेट की जो भिन्नता है भिन्न मात्रा में पाई जाती है और इनमें इन मृदाओं में नाइट्रोजन, ह्यूमस और नमी की जो मात्रा है वो भी यहाँ पे कम देखने को मिलती है। कैल्शियम की अगर बात करें तो मृदा की सतह के नीचे कैल्शियम की मात्रा जो होती है बढ़ते चली जाती है जैसे जैसे नीचे जाते हैं। नीचे की परतों में चूने के कंकड़ की सतह पाई जाती है, जिसके कारण मृदा के जो है मृदा में एक प्रकार से देखें तो जल एक प्रकार से अंतःस्पंदन इसके कारण अवरुद्ध हो जाता है। और विस्तार अगर देखें इसका तो विस्तार मुख्य रूप से अगर देखें तो इसका विस्तार हमको राजस्थान वाले क्षेत्र में देखने को मिलेगा, सौराष्ट्र यानी कि गुजरात वाले क्षेत्र में देखने को मिलेगा, कच्छ गुजरात वाले क्षेत्र में, हरियाणा और दक्षिणी पंजाब में ये देखने को मिलेगा, जैसे ये वाला भाग हमने देखे थे। इसके अलावा इस मृदा को अच्छे तरीके से सिंचित करके इसे कृषि योग्य भी बनाया जा सकता है, जैसे कि राजस्थान में ये काम किया जा रहा है। वन मृदा अगर बात करें हम वन या फिर अगर बात करें पर्वतीय मृदा की, तो इसके अंतर्गत हमको देखने को मिलता है, देखिए हिमालय वाला क्षेत्र है, ये वाला क्षेत्र हमको देखने को मिलता है, ठीक है, सिक्किम वाला क्षेत्र और अरुणाचल प्रदेश वाला क्षेत्र, तो ये आप ध्यान में रख सकते हैं, ठीक है, ये वाला क्षेत्र यहाँ देख सकते हैं। चलिए इसके बारे में हम देख लेते हैं। यहाँ पे ये जो मिट्टियाँ है, खास करके अगर देखें हिमालय वाले क्षेत्र में, हिमालय वाले क्षेत्र में अगर देखें तो तीन हज़ार से लेकर इकतीस सौ जो मीटर है इसके बीच में ये एक प्रकार से जो शंकुधारी जो वन पाए जाते हैं, शंकुधारी वन क्षेत्र में ये पाई जाती है। कुछ जमाव इसका कहाँ देखने को मिलता है, सह्याद्री मतलब पश्चिमी घाट में देखने को मिलता है, और पूर्वी घाट के तराई मतलब जो है इस क्षेत्र में इसको देखने को मतलब यहाँ पे देखने को मिलती है। इसके अलावा इसमें अगर देखें हम तो जो मिट्टी है धरातल पेड़ पौधे की जो पत्तियाँ है उससे ढका होता है, तो इसके कारण इसका जो कलर है कैसा होता है, धूसर भूरा या फिर धूसर लाल देखने को मिलता है, ठीक है। ये मिट्टियाँ जो होती है एक प्रकार से पोषक तत्व के अनुसार अगर देखें तो ये मिट्टियाँ पौधों के पोषक तत्व से संपन्न होती है, ठीक है। परंतु इनमें एक प्रकार से अगर देखें तो पोटास की मात्रा और फास्फोरस की मात्रा, ठीक है, इसके अलावा चूने की मात्रा, ये सभी कम देखने को मिलती है। किसमें, वन मृदाएं में, वन या पर्वतीय मृदा में। इसके अलावा जो है एक प्रकार से अगर देखें तो यहाँ पे हमको देख सकते हैं, देखिए पोर्टजोल व भूरी मिट्टी की बात की जा रही है, तो यहाँ पे जो अम्लीय दशाओं में पोर्टजोल से लेकर कम अम्लीय या निरपेक्ष दशाओं में भूरी मिट्टी के बीच में ये परिवर्तन, दोनों के बीच में यहाँ परिवर्तन देखने को मिलता है। और इसमें मुख्य रूप से फसल चाय की होती है, कहवा और मसालों के अतिरिक्त यहाँ गेहूँ, मक्का, चावल, जौ आदि का उत्पादन होता है। तो वन और पर्वतीय मृदा एक ही थी, परंतु इसको हम दो कैटेगरी में पढ़ेंगे। जैसे देखिए यहीं पे हम देख सकते हैं, देखिए वन मृदा है और यहीं पे देख सकते हैं पर्वतीय मृदा। तो पर्वतीय मृदा के बारे में भी देख लेते हैं थोड़ी सी अलग से जानकारी। हालांकि ये दोनों कैटेगरी में एक ही है, जो आईसीआर है उसने इनको एक ही कैटेगरी में रखा है। तो यहाँ देख सकते हैं जटिल मृदा होती है काफ़ी, जो पर्वतीय मृदा है वो एक प्रकार से कैसी होती है, काफ़ी जटिल होती है, यानी कि माउंटेन सॉइल इसे बोलते हैं। दो प्रकार इसके डिफाइन किए गए हैं, एक तो दोमट पोडजोल है और एक उच्च स्थानीय है। तो ये काफ़ी जटिल होती है, इनमें अत्यधिक विविधता मिलती है। और नदी द्रोणी की अगर बात करें, जो नदी द्रोणी होती है, नदी द्रोणी मतलब रिवर बेसिन जिसे हम बोलते हैं, और निम्न ढलान पर जो जलोढ़ मृदा है उसके रूप में ये पाई जाती है। ऊंचे भागों पर अपरिपक्व मृदा होती है, पथरीली मृदा होती है। पर्वतीय ढालों पर ये विकसित होने के कारण मिट्टी की परत पतली होती है, ठीक है। और बड़े एक प्रकार से देखें तो पर्वतीय भागों में भू आकृतिक, भूवैज्ञानिक, वनस्पतिक एवं जलवायुविक जो दशाएं होती है उसकी विविधता एवं जटिल कारण यहाँ एक तरह की एक प्रकार से मृदा जो है बड़े बड़े क्षेत्रों में नहीं मिलती है, यानी कि बहुत बड़े क्षेत्र में हमको यहाँ पे देखने को नहीं मिलती है। काफ़ी जो है अव्यवस्थित क्षेत्र यहाँ देखने को मिलता है। जीवाश्म की अगर बात करें तो जीवाश्म की अधिकता यहाँ पे पाई जाती है, ठीक है। और ये जीवाश्म जो होते हैं अधिकतर एक प्रकार से अन अनअपघटित जो क्षेत्र होते हैं वो एक प्रकार से अनअपघटित होते हैं और फलस्वरूप ह्यूमिक जो अम्ल होते हैं उसका निर्माण यहाँ पे किया जाता है। कुछ मुख्य तत्व होते हैं जैसे कि पोटास की बात कर सकते हैं, फास्फोरस की बात कर सकते हैं और चूने की बात कर सकते हैं। तो इनकी कमी हमको देखने को मिलती है, जिसके कारण मिट्टी की उर्वरा शक्ति भी कम हो जाती है। इसके अलावा हम देखें तो खड़े ढाल वाले जो उच्चावच प्रदेश है मृदा विहीन होते हैं। इस मृदा के विभिन्न जो प्रदेश है अलग अलग प्रकार की यहाँ पर फसलें देखने को मिलती है, जैसे कि चंबल घाटी की बात कर लेते हैं, फलों के बाग ढलानों पर, और आलू लगभग सभी क्षेत्रों में पैदा किया जाता है। इसमें कुछ मुख्य फसल हम देख लग, देख सकते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे मुख्य रूप से बागान बागान यानी कि बागान की फसलें एवं जो फलों की खेती है वो की जाती है यहाँ पे। इसके अलावा भारत में चाय, कहवा, मसाले एवं फलों की खेती के लिए काफ़ी फेमस है। नेक्स्ट देख सकते हैं लवणीय मृदा। तो लवणीय मृदा हमने देखे थे, देखिए ये काला जो भाग है वो हमको लवणीय मृदा के रूप में देखने को मिल रहा है। ये जो मृदा होती है अनुर्वर अर्थात ऊसर होती है, मतलब अनुपजाऊ होती है। और लवणीय मृदाओं में एक प्रकार से हम अगर देखें तो हमको सोडियम, साथ में अगर देखें पोटेशियम और मैग्नीशियम, ये इनका अनुपात जो होता है काफ़ी अधिक होता है, ठीक है। और ये अनुर्वर रूप में यहाँ पाई जाती है, इनमें किसी भी प्रकार की वनस्पति नहीं उगाई जाती।
लवणों की मात्रा यहाँ पे बढ़ती जाती है, मतलब मुख्य रूप से अगर देखें शुष्क जलवायु से खराब अपवाह के कारण यहाँ पे लवणों की मात्रा बढ़ते जाती है और इनकी संरचना बलुई से लेकर दोमट तक हो सकती है। इनमें नाइट्रोजन तथा चूने की कमी पाई जाती है। नाइट्रोजन और चूने की कमी यहाँ पे देखने को मिलती है। इसके अलावा अगर देखें हम तो ये मृदा शुष्क एवं अर्ध शुष्क जो जलाक्रांत जो क्षेत्र है उसमें पाई जाती है। एक तो शुष्क क्षेत्र में पाई जाती है और एक अर्ध शुष्क क्षेत्र में ये पाई जाती है। जैसे कि उदाहरण के रूप में हम देख सकते हैं पश्चिमी गुजरात, पूर्वी तट के डेल्टा वाले क्षेत्र और पश्चिमी बंगाल के सुंदरवन वाले क्षेत्र में ये पाई जाती है। कच्छ के रण की भी अगर बात करें हम यहाँ पे गुजरात के अंतर्गत दक्षिण पश्चिम मानसून के साथ नमक के कण आते हैं यहाँ पे, जो कि एक पपड़ी के रूप में ऊपरी परत में जमा हो जाते हैं। कुछ डेल्टाई प्रदेश की अगर बात करें तो समुद्री जल के भर जाने से इन मृदाओं के विकास में काफ़ी बढ़ावा मिलता है। और हरित क्रांति के अंतर्गत जो अत्यधिक सिंचाई वाले जो गहन कृषि क्षेत्र हैं उसमें विशेष रूप से हरित क्रांति की बात करें तो इन क्षेत्रों में उपजाऊ जलोढ़ मृदा भी लवणीय होती जा रही है। साथ में अगर बात करें केशिका क्रिया, केशिका क्रिया क्या होती है? अगर जड़ है, नीचे पोषक तत्व है, जल है, तो ऊपर देखिए ऊपर जो पेड़ है वो जड़ के द्वारा कुछ तत्व है पानी को कैसा करता है, ऊपर खींचता है। तो ऊपर खींचने की जो क्रिया है उसको केशिका क्रिया बोलते हैं। केशिका क्रिया को कैपिलरी एक्शन भी बोलते हैं इंग्लिश में। तो कैपिलरी एक्शन को ये बढ़ावा दे रहा है शुष्क जलवायु जलवायु जो दशा है उसमें अत्यधिक सिंचाई के कारण। इसके परिणाम स्वरूप नमक ऊपर की ओर बढ़ता जाता है तथा मृदा की ऊपरी परत नमक मृदा की ऊपरी परत में नमक जमा हो जाता है। इसके अलावा केशिका क्रिया जो है, केशिका क्रिया के परिणाम स्वरूप इन क्षेत्रों में जो सोडियम है, कैल्शियम है और मैग्नीशियम है, इसके लवण धरातल पर एक सफ़ेद परत के रूप में दिखाई देने लगते हैं। इसके अलावा सर्वाधिक भारत के सर्वाधिक लवण प्रभावी क्षेत्र की अगर बात करें तो वो गुजरात हमको देखने को मिलता है। लवण प्रभावी मृदा को लवणीय, क्षारीय एवं तटीय लवणीय में विभाजित किया जा सकता है। मुख्य रूप से भारत में सर्वाधिक लवणीय मृदा जो वाले जो राज्य है वो हम देख सकते हैं गुजरात, उसके बाद सेकंड नंबर पर हरियाणा और यूपी, ये तीन हम देख सकते हैं यहाँ पे। मृदा का जो लवणीयकरण है, मृदा में एकत्रित सिंचित जल के बाष्पीकरण होने से पीछे छूटे जो नमक है और खनिजों से उत्पन्न होता है। इसके अलावा मृदा में लवण की मात्रा को ज्ञात करने के लिए विद्युत चालकता जो है मापी का प्रयोग किया जाता है। इस प्रकार मृदा क्षेत्रों में विशेष रूप से अगर देखें तो हमको यहाँ पे पंजाब और हरियाणा में लवण की लवणता की समस्या से निपटने के लिए यहाँ पे क्या होता है, चूना और जिप्सम का प्रयोग। और इसके अलावा अगर देखें लवण रोधी फसल जैसे कि बरसीम, चावल, गन्ना, इसकी खेती की सलाह दी जाती है। मुख्य रूप से अगर देखें तो शुष्क और जलवायु जो प्रदेश है, मतलब जो शुष्क जलवायु और ख़राब अपवाह के कारण इनमें लवणों की मात्रा बढ़ते जाती है और अलग अलग प्रकार से इसका स्थानीय नाम हो सकता है, जैसे कि रेह है, कल्लर है, रकार है, ऊसर है, कार्ल है, चापेन है, ये सभी किसके नाम हैं, लवणीय मृदाओं के नाम है। और क्षेत्र आप ध्यान में रख सकते हैं। फिर नेक्स्ट है पीटमयी मृदा की बात कर लेते हैं। तो पीटमयी मृदा आपको देखने को मिलेगी। देखिए जो पीटमयी मृदा है वो आप देख सकते हैं यहाँ पे, देखिए ये वाला जो है, ये देखिए ये वाला क्षेत्र यहाँ देख सकते हैं, कुछ क्षेत्र यहाँ देख सकते हैं, ठीक है। तो ये वाले क्षेत्र में आपको पीटमयी मृदा देखने को मिलेगी। तो इसके बारे में देख लेते हैं। नदी डेल्टा वाले जो क्षेत्र है उसमें जल भराव वाले जो क्षेत्र है उसमें मिट्टी को एक प्रकार से जल भराव वाले जो क्षेत्र है वहाँ पे उसको क्या बोला जाता है, पीटमयी मृदा बोला जाता है या पीट मृदा बोला जाता है। ये मृदा भारी वर्षा और उच्च आर्द्रता से युक्त उन क्षेत्रों में पाई जाती है जहाँ वनस्पति की वृद्धि अच्छी होती है। तो हम क्या बोल सकते हैं, वनस्पति की वृद्धि अच्छी होती है वहाँ ये पाई जाती है। और इसमें ह्यूमस और जैव तत्व की अगर बात करें हम तो यहाँ पे देख सकते हैं हम, देखिए ह्यूमस और जैव तत्व, तो इन क्षेत्रों में मृत जैव पदार्थ की अधिकता के कारण यहाँ पे ये ह्यूमस और पर्याप्त मात्रा में जैव तत्व प्राप्त होते हैं, ठीक है। इसके अलावा ये मृदा जो होती है काली, भारी और अम्लीय होती है, मतलब जिसमें लवण और जैव पदार्थों की अधिकता परंतु फास्फेट और पोटास की कमी देखने को मिलती है। यह धान की खेती के लिए उपयुक्त होती है। मुख्य रूप से अगर देखें धान की खेती के लिए यहाँ पे मतलब पानी भराव के कारण धान की खेती के लिए काफ़ी उपयुक्त होती है। इसके अलावा मुख्य रूप से जो केरल है, केरल की अगर बात करें, केरल राज्य में जो कोट्टायम एक जनपद है उसमें पश्चिमी भाग में ये जो मृदा है वो देखने को मिलती है। इन मृदाओं में अगर देखें तो जैव पदार्थों की मात्रा जो होती है 40 से 50% तक देखने को मिलती है। ये मृदा सामान्य रूप से कैसी होती है, गाढ़े काले रंग की होती है और कई स्थानों में जो है क्षारीय भी होती है। दलदली मृदा जो है, मृदा अधिकतर अगर देखें तो हमको बिहार वाले क्षेत्र में देखने को मिलेगी, बिहार के उत्तरी भाग में, उत्तराखंड के दक्षिणी भाग में देखने को मिलेगी, पश्चिम बंगाल में देखने को मिलेगी, तटीय क्षेत्र में, उड़ीसा में देखने को मिलेगी और तमिलनाडु वाले क्षेत्र में ये देखने को मिलेगी। इसके अलावा हम दो कैटेगरी और देख लेते हैं, अम्लीय और क्षारीय मृदा की। तो यहाँ देख सकते हैं, देखिए अम्लीय मृदा की बात कर लेते हैं सबसे पहले। तो अम्लीय मृदा की जो उत्पत्ति है वो कैसी होती है, अधिक वर्षा के कारण यहाँ पे होती है, अधिक वर्षा वाले स्थानों में होती है। इस मृदा में कच्चे जीवाश्म की अधिकता होती है जिसके सड़ने से यहाँ पे जो सी ओ टू है, सी ओ टू पानी के साथ मिलकर क्या होती है, कार्बनिक अम्ल का निर्माण करती है, ये जल के साथ मिलकर, ठीक है, कार्बनिक अम्ल जो है वो बनाती है। और यहाँ पे हाइड्रोजन आयन यानी कि एच आयनों की सांद्रता बढ़ जाती है, ठीक है, और मृदा अम्लीय हो जाती है। चूने के प्रयोग द्वारा जो है अम्लीय मृदा के कणों तथा हाइड्रोजन आयन जो होते हैं उसके हाइड्रोजन आयन बाहर आते हैं और अम्लीय मृदा का जो पीएच मान होता है क्या होता है, सात से कम होता है, ठीक है, सात से अधिक क्षारीय कहलाती है और सात उदासीन कहलाती है। चाय के बागानों के लिए काफ़ी जो है गहरी अम्लीय और अच्छे जल निकासी वाली मृदा की आवश्यकता होती है। जल निकासी की पर्याप्त सुविधा होने के कारण ही इन बागानों को पर्वतीय ढालों पर लगाया जाता है। अब बात करते हैं क्षारीय मृदा की उत्पत्ति की। तो क्षारीय मृदा हम बोल सकते हैं कम वर्षा वाले क्षेत्रों में ये देखने को मिलती है। कम वर्षा वाले स्थानों में, कम वर्षा वाले स्थानों पर क्षारीय जो होती है लवण घुलकर पानी के साथ नष्ट नहीं होते बल्कि ऊपरी सतह पर एकत्र हो जाते हैं। और इसी में अगर देखें तो हम देख सकते हैं जब जो OH है आयन की सांद्रता बढ़ जाती है तो मृदा जो होती है क्षारीय ऊसर बन जाती है। चूने के प्रयोग से क्षारीय मृदा जो होती है, मृदा से सोडियम आयन बाहर आ जाते हैं और मृदा क्षारीय मृदा का पीएच मान सात से अधिक होता अधिक होता है। मतलब अगर देखें तो इधर जो है क्षारीय मृदा का जो मान है सात से अधिक होता है पीएच मान। कुछ क्षेत्र देख लेते हैं, जैसे कि राजस्थान वाले क्षेत्र में देखने को मिलेगी, उत्तर प्रदेश वाले क्षेत्र में ये देख सकते हैं, ठीक है, यूपी वाले क्षेत्र में देखने को मिलती है, बिहार वाले, हरियाणा वाले क्षेत्र में, पंजाब और महाराष्ट्र वाले क्षेत्र में ये देखने को मिलती है, ठीक है। इन अनुपजाऊ क्षेत्रों को रेह, कल्लर, ऊसर अभी हमने देखे थे, इन नामों से जाना जाता है। भारत में सर्वाधिक क्षारीय मृदा वाले जो राज्य है उनका घटता क्रम अगर देखें तो सबसे पहले क्षारीय मृदा यूपी में देखने को मिलती है, फिर गुजरात में देखने को मिलती है, फिर हरियाणा में और फिर पंजाब में देखने को मिलती है घटते क्रम में, ठीक है। तो यहाँ देखें, हम देख सकते हैं, देखिए जो अम्लीय, जो मतलब एक प्रकार से अधिक अम्ल या अधिक क्षारीय मृदा फसलों के लिए अनुपयुक्त, मतलब उपयुक्त नहीं होती है, एक प्रकार से अनुपयुक्त होती है। मृदा की कुछ समस्याएं हैं वो भी हम यहाँ पर देख लेते हैं, जैसे कि मृदा अपरदन। मृदा अपरदन मतलब जो बहिर्जात बल है उसके कारण मृदा एक जगह दूसरी जगह बह जाती है, निक्षेपित हो जाती है, उसको मृदा अपरदन बोलते हैं। जहाँ जल जमा हो जाता है, दलदली हो जाती है, वो भी एक प्रकार की समस्या देखने को मिलती है। अधिक अम्लीय और अधिक लवणीय और क्षारीय जो मृदा है वो क्या होती है, अनुपयुक्त होती है, मतलब किसी भी प्रकार की फसलों के लिए उपयुक्त नहीं मानी जाती है। तो ये मृदा की मुख्य समस्या है। बंजर भूमि की समस्या, यानी कि जहाँ पर फसल कई दिनों से नहीं उगाई गई है वो अनुपजाऊ भूमि है, उसको हम बंजर भूमि कहते हैं, ये भी समस्या देखने को मिलती है। मरुस्थलीकरण, जहाँ पर बारिश नहीं हुई है, ठीक है, शुष्क प्रदेश है, वो भी एक प्रकार की समस्या देखने को मिलती है। और मानव के द्वारा मानव के द्वारा अत्यधिक शोषण, अर्थात हम बोल सकते हैं मानव का जो बोझ है, जनसंख्या का बोझ धीरे धीरे बढ़ते जा रहा है, इसके कारण जो है मृदा को काफ़ी नुकसान पहुंचाया जा रहा है या मृदा का शोषण किया जा रहा है। तो ये मुख्य रूप से मृदा की समस्या हमको देखने को मिलती है। तो इन सभी चीज़ों के बारे में हम थोड़ा थोड़ा करके यहाँ जान लेते हैं। हालांकि ज़्यादा डिटेल में इसमें जाएंगे नहीं, क्योंकि ज़्यादा डिटेल में जाएंगे तो ये जो टॉपिक है बहुत बड़ा हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पे हम देखते हैं सबसे पहले वनस्पति का अभाव। तो यानी कि मृदा जो अपरदन है वो मुख्य रूप से किसका कारण होती है, वनस्पति के अभाव के कारण होती है, यानी कि यहाँ की मिट्टी टूट फूट कर दूसरी तरफ चली जाती है। कुछ प्राकृतिक कारक भी हमको देखने को मिलते हैं, जैसे कि जल है, पवन है, हिमानी, इनके कारण भी क्या होता है, जल के कारण मृदा जो बहाव है वो दूसरी जगह चला जाता है, पवन के कारण उड़ाकर ले जा लिया जाता है और हिमानी के कारण भी। मृदा सर्पण की अगर बात करें हम यहाँ, तो जो मृदा अपरदन है वो यहाँ पे देख सकते हैं हम, इसके कारण काफ़ी महत्व होता है, यानी कि जो गुरुत्व गुरुत्व बल है उसके कारण पहाड़ी ढलान पर मृदा नीचे की ओर धीरे धीरे गतिमान होती है, तो इसी को भी इसी को मृदा सर्पण कहा जाता है। प्राकृतिक अथवा मानवीय कारकों से संतुलन काफ़ी बिगड़ जाता है। इसके अलावा अगर देखें तो भारत के अंतर्गत, मतलब मुख्य रूप से अगर देखें भारत की सार्वभौमिक समस्या इसको हम बोल सकते हैं मृदा अपरदन, क्योंकि भारत में ये काफ़ी समस्या देखने को मिलती है। मृदा अपरदन की जो एक प्रकार से भयावह एवं उसके फैलाव को कई भौतिक एवं सामाजिक जो कारक है वो निर्धारित करते हैं, जैसे कि वर्षा की अपरदनकारी शक्ति, मृदा की अपनी कटाव की क्षमता, आवर्ती ढालों की तीव्रता, ये सभी प्रमुख है। सामाजिक कारक भी हम देख सकते हैं, जैसे वनों की कटाई तीव्र होते जा रही है, अति चराई के कारण भूमि उपयोग की प्रकृति और खेती करने की जो विधि है वो भी हमको यहाँ पे देखने को मिलती है। कुछ मानवीय कारण भी हमको देखने को मिलती है प्राकृतिक कारण के अलावा, जैसे कि मानवीय कारक में अगर देखें तो मानवीय क्रियाकलाप जैसे जनसंख्या की वृद्धि के कारण भूमि की मांग अधिक बढ़ती जा रही है, जिसके कारण वनों की कटाई, मानव बस्तियां यहाँ वृद्धि होती जा रही है, कृषि करने के लिए भूमि जो है अधिक उपयोग की जा रही है, पशुचारण, ये सभी यहाँ पे देखने को मिलता है। कुछ वन उन्मूलन जो है वो भी मृदा अपरदन में काफ़ी सहायक होते हैं। इसके अलावा देखें नदी घाटी परियोजना भी यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल अदा करती है। जैसे हरित क्रांति के आरंभ में अगर देखें तो वहाँ पे नदी घाटी परियोजना के कारण भी जो भूमि है उसका अपरदन होते जा रहा है, मृदा का अपरदन देखने को मिलता है। लगातार एक ही फसल अगर लगा रहे हैं तो वो भी मृदा जो है, मृदा के पोष जो पोषक तत्व है उसमें कमी देखने को मिलती है। इसके लिए फसल चक्र अपनाया जाना चाहिए। भूमि अपरदन की जो गंभीर समस्या है उसके लिए खड्डे, अवनलिका और भूस्खलन भी काफ़ी जिम्मेदार है। ठीक है, तो ये हमने मुख्य रूप से यहाँ मृदा अपरदन के बारे में इंपॉर्टेंट चीज़ें देखें। तो मुख्य रूप से जो अवनलिका और खड्डे जो है वो मुख्य रूप से हमको यमुना चंबल के क्षेत्र में देखने को मिलते हैं। गुजरात के खड्डे देखने को मिलते हैं, पंजाब के शिवालिक में देखने को मिलते हैं, छोटा नागपुर के पठार वाले क्षेत्र में देखने को मिलते हैं। और अगर देखें जो मृदा अपरदन है उसके कारक के रूप में, तो यहाँ हमको देखने को मिलता है मृदा अपरदन के कारक मुख्य रूप से पवन देखने को मिलती है, समुद्री लहरें देखने को मिलती है और जल। तो यहाँ देखिए पवन, समुद्री लहरें और जल के कारण यहाँ पे मृदा का अपरदन काफ़ी सहायक होता है। यानी कि जल अपरदन अगर देखें तो यहाँ पे देखिए जो पवन है, पवन द्वारा सॉरी ये जल के द्वारा अगर देखें, जल अपरदन के द्वारा, तो यहाँ पे देखिए हमको एक प्रकार से जल द्वारा अपरदन, एक प्रकार से देखिए जल द्वारा अपरदन की अगर बात करें अपेक्षाकृत अधिक गंभीर है ये, और भारी वर्षा और खड़ी ढलानों वाले क्षेत्र में ये धीरे धीरे एक प्रकार से काफ़ी हानिकारक होता है। ठीक है, इसके अलावा अगर देखें तो यहाँ पे देखिए द्वितीय परत में पहला तो बात कर लेते हैं बूंद के बारे में। तो बूंद की अगर बात करें यहाँ तो जब असंगठित मृदा के कणों पर वर्षा की बूंदें पड़ती है तो यहाँ पे उनके प्रहार से क्या होता है, बूंद अपरदन होता है। और द्वितीय परत अगर बात करें, द्वितीय परत जिसमें हम देख सकते हैं परत अपरदन, मतलब द्वितीय जो चरण है उसमें परत अपरदन होता है। कैसे? मृदा की ऊपरी परत के अनाच्छादन यानी अपक्षय और अपरदन की क्रिया के कारण ये परत अपरदन होता है। और तृतीय चरण में रिल अपरदन होता है। रिल अपरदन क्या होता है? रिल अपरदन की अगर बात करें तो मूसलाधार वर्षा के कारण मृदा कमजोर हो जाती है और वर्षा की बूंदें मृदा को अपेक्षाकृत कठोर परत से पतली परत में जो नालियां है वो बनाने लगती है, इसको रिल अपरदन बोला जाता है। ठीक है, इसके अलावा अवनलिका जो कि चतुर्थ चरण है, तो मृत्तिका युक्त जो मृदा है उसको काटते हुए गहरी वाहिका यानी कि गहरी जो नालियां है वो बन जाती है, अवनलिका अपरदन इसको कहा जाता है। तो ये चंबल बेसिन में हमको खास करके देखने को मिलता है। ठीक है, मतलब जो अवनलिका अपरदन है मुख्य रूप से देखिए हमने ये देखिए मृत्तिका युक्त चंबल बेसिन में खास करके देखने को मिलता है। इसके अलावा रिल अपरदन के उपरांत ये स्थिति देखने को मिलती है, और जो अवनलिका वाला जो भाग है उसको उत्खात भूमि के नाम से जाना जाता है और कृषि के लिए काफ़ी अनुपयुक्त होती है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हमने देखे। इसके अलावा पवन अपरदन हम यहीं पे देख लेते हैं। पवन अपरदन क्या होता है? पवन अपरदन का मतलब होता है जैसे मैदान का भाग है, मैदान का भाग या ढालू जो क्षेत्र है उसमें मृदा क्या होती है, उड़ाकर एक प्रकार से जो है ले जाती है हवा या पवन, तो उसको मृदा अपरदन बोला जाता है या पवन अपरदन बोला जाता है। ठीक है, ये तापक्रम यहाँ पे शुष्क और अर्धशुष्क क्षेत्रों में तापक्रम ऊंचा रहता है, वायु का वेग अधिक रहता है, वनस्पति का आवरण यहाँ पे नहीं पाया जाता है। इसके कारण ये समस्या देखने को मिलती है खास करके हमको राजस्थान वाले क्षेत्र में, हरियाणा वाले क्षेत्र में, पंजाब वाले क्षेत्र में और उत्तर प्रदेश और गुजरात वाले क्षेत्र में ये काफ़ी मात्रा में देखने को मिलती है। चलिए अब यहाँ देखते हैं जल अपरदन से प्रभावित जो क्षेत्र है उसकी अगर बात करें हम तो काफ़ी यहाँ पे देखने को मिलेंगे क्षेत्र हमको। जैसे देखिए शिवालिक वाला एवं हिमालय वाला क्षेत्र है। देखिए हिमालय का जो क्षेत्र है तीन पर, मतलब हिमालय जो पर्वत है तीन भागों में बटा है, तो शिवालिक सबसे निम्न श्रेणी है, उस वाले क्षेत्र में हमको ये समस्या देखने को मिलेंगी। यमुना और चंबल, देखिए चंबल आपको मध्य प्रदेश से होती हुई निकलती है और यमुना इधर से आती हुई, तो ये वाला जो क्षेत्र है वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पे। उत्तर पूर्वी भारत, उत्तर पूर्वी भारत में भी ये समस्या देखने को मिलेगी, उत्तर प्रदेश में भी ये देखने को मिलेगी, पश्चिमी घाट में, तमिलनाडु और पश्चिम बंगाल में ये देखने को मिलेंगी। तमिलनाडु ये देख सकते हैं, पश्चिम बंगाल देख सकते हैं। ठीक है, तो ये जो जल अपरदन से प्रभावित क्षेत्र ये माने जाते हैं। अब कारण क्या है मृदा अपरदन के? मृदा अपरदन के कारण के रूप में हम देख सकते हैं तीव्र एवं मूसलाधार वर्षा। तो तीव्र एवं मूसलाधार वर्षा होगी तो इसकी परत कैसी होगी, कमजोर होगी और धीरे धीरे वो अपरदित होते जाएगी। तीव्र वायु अगर होगी तो मृदा का ऊपरी परत जो है वो उड़ाकर ले जा लेगी, जैसे कि राजस्थान वाले क्षेत्र में देखने को मिलता है। भूमि का तीव्र ढाल अगर है तो मृदा वहाँ पे क्या होती होगी, बहाव धीरे धीरे होते जाएगा और जो है मृदा अपरदित होती चली जाएगी। मिट्टी का हल्कापन अगर है तो मृदा जो है वहाँ टिक नहीं पाएगी और जल और वायु के कारण वो वहाँ से अपरदित हो जाएगी। वनों की कटाई के कारण क्या होता है, जो जड़ों के द्वारा मिट्टी पकड़ रखी जाती है पकड़कर, तो उसके कारण क्या होता है, मृदा अपरदित नहीं होती, परंतु वनों की कटाई के कारण मृदा अपरदन मुख्य कारण है। अतिचारण के कारण जो घास भूमियां हैं वो अतिचारण के कारण यहाँ पे जो है अपरदित होते जा रही। झूम कृषि, झूम कृषि के कारण भी यहाँ पे अगर है तो वनों की कटाई यहाँ पे की जाती है, जिसे हम परती मतलब एक प्रकार से झूम कृषि जो होती है, एक जगह जंगल काटकर यहाँ कृषि की जाती है, फिर दूसरी जगह काट कर की जाती है, तो इस पर भी अगर रोक लगा दी जाए तो अपरदन नहीं होगा। तो झूम कृषि भी मुख्य कारण है। अवैज्ञानिक कृषि भी यहाँ पे मुख्य रूप से जैसे कि ढाल के समानांतर खेत की जुताई न करना, फसल चक्र न अपनाना, अत्यधिक सिंचाई व उर्वरक का प्रयोग करना, ये सभी इसका अवैज्ञानिक तरीका है। तो इस ये भी काफ़ी मतलब मुख्य रोल अदा करता है अपरदन में। ढांचागत कार्य अगर बात करें, ढांचागत कार्य मुख्य रूप से खनिजों की खुदाई अगर बात करें, सड़क, बांध, इन सभी का निर्माण भी मृदा अपरदन का मुख्य कारण होता है। फिर देखते हैं मृदा अपरदन के कुछ प्रभाव है वो हम देख लेते हैं। जैसे कि देखें तो मृदा उर्वरता एवं कृषि उत्पादकता में काफ़ी कमी आती है मृदा अपरदन के कारण। मिट्टी में जो पोषक तत्व होते हैं वो नष्ट होते जाते हैं और भूमि जो जल है मृदा आर्द्रता में काफ़ी गिरावट देखने को मिलती है। मरुस्थल क्षेत्र का यहाँ पे बढ़ावा मिलता है। सूखा और बाढ़ की स्थिति काफ़ी मात्रा में देखने को मिलती है। रेत का जमाव बढ़ जाता है और भूस्खलन के खतरे हमको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। इसके अलावा सांस्कृतिक और आर्थिक जो समृद्धि है उस पर भी काफ़ी प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। आतंकवादी और अपराधी को यहाँ बढ़ावा मिलता है रहने के लिए। इसके अलावा इमारती और ईंधन की जो लकड़ी है वो उसकी कमी होने के कारण जीवन पर दुष्प्रभाव ये देखने को मिलता है। इसके अलावा मृदा अपरदन से प्रभावित जो एक प्रकार से प्रभावित क्षेत्र है, प्रभावित क्षेत्र की अगर बात करें तो जैसे चंबल और यमुना की बात करें, अपने अभी बात किए थे देखिए चंबल और यमुना की, तो यहाँ हमको देखने को मिलता है। पश्चिमी हिमालय की बात करें तो पश्चिमी हिमालय ये वाला क्षेत्र देखने को मिलेगा, पश्चिमी एवं पूर्वी घाट तो ये वाला क्षेत्र देखने को मिलेगा, ठीक है। उसके अलावा छोटा नागपुर के पठार की अगर बात करें तो यहाँ पे आपको छोटा नागपुर का पठार देखने को मिलेगा झारखंड के अंतर्गत। ताप्ती से साबरमती नदी, तो ताप्ती आपको कहाँ देखने को मिलेगी? ताप्ती आपको मध्य प्रदेश के अंतर्गत देखने को मिलेगी। महाराष्ट्र वाला क्षेत्र ये वाला क्षेत्र देखने को मिलेगा। हरियाणा, राजस्थान और गुजरात, पंजाब, ये सभी क्षेत्र में हमको मृदा अपरदन प्रभावित क्षेत्र देखने को मिलते हैं। अब बात कर लेते हैं रोकने के उपाय। तो रोकने के उपाय की अगर बात करें तो सबसे मुख्य चीज़ है अब वृक्षारोपण। वृक्षारोपण विशेषकर पहाड़ी ढलानों, बंजर भूमि और नदियों के किनारे होना चाहिए। अतिचारण की जो व्यवस्था है, पशु मतलब ओवर ग्रेजिंग जिसे हम बोलते हैं, उसको नियंत्रित करना है, ठीक है। फसल चक्र को अपनाना, अलग अलग फसल मतलब पद्धति को अपनाना है। इसके अलावा जड़ का जल का जो तीव्र वेग है उसके अंतर्गत अगर देखें तो मेड़बंदी करना वहाँ पे, समुच्च जो रेखाएं होती है वहाँ पे जुताई कैसी करना है, समानांतर जुताई करना है।
और भूमि जो है उबड़ खाबड़ जो भूमि है उसका समतलन करना, ये मुख्य है यहाँ पे। इसके बाद अगर देखें तो झूम कृषि है उस पर रोक लगाना है और परती कृषि अर्थात जो बंजर भूमि है उसको खुला नहीं छोड़ना है काफ़ी देर तक के लिए, ठीक है। समुचित उर्वरक एवं सिंचाई द्वारा मृदा की उपजाऊ शक्ति को बनाए रखना, साथ ही जैविक कृषि को प्रोत्साहन देना, ये सभी चीज़ें यहाँ पे इंपॉर्टेंट है मृदा अपरदन को रोकने के लिए। कुछ बंजर भूमि से संबंधित कुछ संस्थान है, जैसे कि स्पेस एप्लीकेशन सेंटर अहमदाबाद में है, national remote sensing agency Hyderabad में है, centre of studies in resource engineering Mumbai में है, नेस्टेड नेस्टेडेट्स जो है of council of scientific and industrial research ये दिल्ली में है। तो ये भी आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है। इसके बाद हम देख सकते हैं जल जमाव की जो समस्या है, तो जल जमाव की समस्या हमको देखने को मिलती है। जैसे देखिए मुख्य रूप से मृदा रंध्र जो है संतृप्त हो जाते हैं। एक प्रकार से अगर देखें तो देखिए किसी क्षेत्र को क्षेत्र को जो है जल जमाव क्षेत्र तब मानते हैं जब उस क्षेत्र का जल स्तर उस हद तक बढ़ जाता है कि फसलों की जड़ों के जो मृदा रंध्र है वो संतृप्त हो जाते हैं। मृदा रंध्र अगर संतृप्त हो जाए तो हम समझ सकते हैं कि जल जमाव वहाँ पे हो सकता है, ठीक है। इस स्थिति के उत्पन्न होने के फलस्वरूप मृदा में हवा का सामान्य चक्र बाधित हो जाता है और ऑक्सीजन की मात्रा घटने लगती है और कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ने लगती है, तो उपजाऊपन वहाँ पर गायब हो जाता है। इसके अलावा अगर देखें तो इंदिरा गांधी नहर की बात करें जो कि राजस्थान में हमको देखने को मिलती है, एवं पंजाब की नहरों के निकटवर्ती क्षेत्र हरियाणा और उत्तर प्रदेश राज्यों में कृषिगत भूमि का एक बहुत बड़ा भाग क्या है, जल जमाव क्षेत्र से ग्रसित है, यानी कि जल जमाव की जो समस्या उससे ग्रसित है। कुछ अपवाह तंत्र की जो उपयुक्त व्यवस्था और रिसाव को कम करने के लिए नहरों के अस्तरण यानी लाइनिंग द्वारा जल जमाव से प्रभावित क्षेत्रों को कृषि कार्यों के लिए पुनः उपयुक्त बनाया जा सकता है। अब इसके कारण क्या होते हैं जल जमाव के, वो हम देख लेते हैं। जैसे नहरों से जल का रिसाव होता है वो हम देख सकते हैं। अब नहरों का जल का रिसाव रोकने के लिए नहरों को अच्छी तरह के अच्छी तरीके से सीमेंटेड किया जाना चाहिए जिससे रिसाव ना हो। कृषि जल का अनुचित प्रबंधन होना होता है तो वो उसके कारण जल जमाव हमको देखने को मिलता है। कृषि निकास की कमी, मतलब जो जल निकास की कमी, कहीं पे अगर जल भरा है तो वहाँ से निकास की कमी है तो वो कारण हमको देखने को मिलता है। जल के प्राकृतिक निकास से छेड़छाड़ किया जाना, और अगर बात करें निकास नहरों के तट पर गलत तरीके से की जाने वाली खेती भी इसके लिए उत्तरदायी है। डेल्टा, जो समुद्री डेल्टा उस क्षेत्र में बदलाव, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और चक्रवर्ती मतलब चक्रवाती जो लहरें हैं उसके परिवर्तन के कारण भी हमको जल जमाव की समस्या देखने को मिलती है। लवणीयता और क्षारीयता की अगर बात करें तो अभी हमने बात करे थे, जैसे लवणीयता और क्षारीयता भारतीय मृदाओं की दूसरी प्रमुख समस्या के रूप में ये देखने को मिलती है। मृदाओं में लवणीयता एवं क्षारीयता जो होती है इसकी समस्या उन क्षेत्रों में होती है जहां वर्षा अपेक्षाकृत ज़्यादा होती है और वर्षा अपेक्षाकृत कम होती है, तो ये दोनों के कारण हमको यहाँ पे उपजाऊपन गायब देखने को मिलता है। केशिका क्रिया, केशिका क्रिया कैपिलरी एक्शन जिसे हम बोलते हैं, उसके द्वारा मृदा में सोडियम, कैल्शियम, मैंगनीज के लवण और एक प्रकार से क्षारीय जो लवण है उसके ऊपर की ओर आकर्षण होता है, ठीक है। सफ़ेद परत जम जाती है ऊपरी परत में अगर देखें तो ये मिट्टी जो ऊसर में बदल जाती है, यानी कि अनुपजाऊपन हो जाता है। क्षेत्र लगभग अस्सी लाख अस्सी लाख वर्ग किलोमीटर हमको यहाँ पे देखने को मिलेगा, यानी कि दो दशमलव चार तीन प्रतिशत इस समस्या से ग्रसित है। कुछ क्षेत्र अगर देखें तो जैसे कि पंजाब वाला क्षेत्र हम देख सकते हैं, हरियाणा वाला क्षेत्र देख सकते हैं, उत्तर प्रदेश वाला क्षेत्र, राजस्थान, महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, ये सभी क्षेत्र यहाँ जो है इस समस्या से ग्रसित है। अब बात कर लेते हैं मरुस्थलीकरण। मरुस्थलीकरण क्या होता है? मरुस्थलीकरण का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? वनस्पति एवं वनस्पति उत्पन्न करने की क्षमता गायब हो जाना, मतलब वहाँ से उपजाऊपन गायब हो जाना, ठीक है। जहाँ मिट्टी में भूमिगत जल, जैविक पदार्थ तथा आर्द्रता का अभाव होता है और किसी मरुस्थल के आसपास गैर मरुस्थलीय क्षेत्र में मरुस्थल के विकास विस्तार को एक प्रकार से क्या कहा जाता है? मरुस्थलीकरण कहा जाता है। अब बात करें यहाँ देखिए, भारत में बारह दशमलव एक तीन प्रतिशत शुष्क क्षेत्र और उनतीस दशमलव एक तीन प्रतिशत जो अर्धशुष्क क्षेत्र में यह वर्गीकृत किया गया है। मरुस्थल की समस्या के अध्ययन के लिए जोधपुर में C A Z R I यानी कि central arid zone research institute जिससे बोलते हैं, इसकी स्थापना की गई। कहाँ पे? जोधपुर में, याद रखना है। थार मरुस्थल का विस्तार अगर देखें तो राजस्थान के जो है सोलह जिलों में देखने को मिलता है, एक दशमलव सात लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में। यह मरुस्थल तेजी से दक्षिणी पश्चिमी पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश में अर्धशुष्क क्षेत्रों की ओर बढ़ रहा है। मरुस्थल के विस्तार के लिए कारक निम्न जो होते हैं: तीव्र दर से बढ़ती हुई जनसंख्या, निर्वनीकरण, जल स्तर का गिरना, अधिक अपरदन, अनियंत्रित पशुचारण, जलवायु भी जो परिवर्तन है वो देखने को मिलता है, सूखे की पुनरावृत्ति और लवणीय, ये सभी जो है मुख्य कारक के रूप में देखने को मिलते हैं मरुस्थलीकरण के। अब इसके बाद देख लेते हैं मृदा संरक्षण के बारे में। तो मृदा संरक्षण देखने के पश्चात हमारा जो है थोड़ा सा और बचा यहाँ पे मृदा से संबंधित चीज़ें, तो वो देख लेते हैं ताकि हमारा मृदा से संबंधित जो लेक्चर है वो कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, सबसे पहले बात करते हैं, देखिए मृदा जीवित तंत्र होती है और किसी अन्य प्राणी की तरह इनका विकास, क्षरण तथा निम्नीकरण होता है। यदि समय पर इनका उपचार नहीं किया गया है तो मृदा जो होती है नष्ट हो जाती है, यानी कि मृदा में सुधार नहीं किया जा सकता। तो मृदा संरक्षण के लिए विभिन्न विधियों का प्रयोग किया जाता है, जैसे कि जो उर्वरता होती है, ठीक है, मृदा उर्वरता बनाए रखना, जो अपरदन की समस्या होती है उसको खत्म करना, और मिट्टी की निम्नीकृत जो दशा होती है, निम्नीकरण की जो दशा उसको सुधारा जाना, ये काफ़ी यहाँ पे विधियाँ देखने को मिलती है। दोषपूर्ण कृषि पर रोक लगाया जाना, ठीक है, मतलब दोषपूर्ण जो कृषि पद्धति उस पर रोक लगाया जाना। इसके अलावा अगर देखें तो सीढ़ीदार खेत जो आ, मतलब पहाड़ी एरिया है वहाँ पर सीढ़ीदार खेत का प्रयोग किया जाना ताकि मृदा अपरदन को रोका जा सके, मृदा संरक्षण किया जा सके। वृक्षों की कतार, मतलब जो है वृक्षों को कतार के रूप में लगाया जाना ताकि मृदा को पकड़ बनाया जा सके और मृदा का संरक्षण किया जा सके। अतिचारण और स्थानांतरण कृषि जो है जिसे हम झूम कृषि बोलते हैं, इसको इस पर रोक लगाया जाना ताकि मृदा का संरक्षण किया जा सके उसके दुष्प्रभाव से। केंद्रीय शुष्क भूमि अनुसंधान संस्थान के अंतर्गत अगर देखें, जो अभी हमने देखे थे ठीक है, जो जोधपुर के अंतर्गत, जिसे हम सी ए जेड आर आई बोलते हैं। तो पश्चिमी राजस्थान में बालू के टीलों को स्थिर करने के लिए यहाँ पर प्रयोग किया गया ये। भारत सरकार द्वारा जो केंद्रीय मृदा संरक्षण बोर्ड है, इसने देश के विभिन्न भागों में मृदा संरक्षण के लिए अनेक योजनाएं बनाकर रखी है। तो मृदा संरक्षण बोर्ड अगर बात करें हम, तो मृदा की समस्या से निपटने के लिए भारत सरकार के द्वारा ये उन्नीस सौ उन्नीस सौ तिरपन में केंद्रीय भूमि संरक्षण बोर्ड ये जो है इसकी स्थापना की गई थी। इसके मुख्य उद्देश्य अगर बात करें हम, तो मुख्य उद्देश्य यहाँ देख सकते हैं हम, असमतलन जो उबड़ खाबड़ भूमि है उसको कृषि योग्य बनाना यानी समतलन करना, मरुस्थल का विस्तार को नियंत्रित करना और उर्वरा शक्ति को बढ़ाना कृषि योग्य भूमि में, ठीक है। इसके अलावा जलवायु की दशा, भूमि रूपण, रूपा संरूपण और लोगों के सामाजिक व्यवहार पर आधारित ये जो योजनाएं सभी चीज़ें यहाँ पे फॉलो की जाएगी केंद्रीय मृदा संरक्षण बोर्ड के द्वारा। भूमि का उनकी क्षमता के अनुसार ही वर्गीकरण होना चाहिए, ये भी इसके द्वारा डिफाइन किया गया। इसके अलावा जो अनुसंधान केंद्र है उसकी स्थापना की गई है उत्खात भूमि जो है उसके लिए राजस्थान में, तो राजस्थान के कोटा में की गई है, उत्तर प्रदेश के आगरा में और गुजरात के अंतर्गत ये की गई है। कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें देख लेते हैं, यानी कि भारत की जो मृदा है उसके बारे में। तो भारत की जो मृदा है एक दृष्टि में हमको देखने को मिलेगी। देखिए आप देख सकते हैं ऊपर जो हमने पढ़े थे जलोढ़ मृदा, लाल मृदा, काली मृदा, ला लेटेराइट और मरुस्थलीय और पर्वतीय, तो सबका परसेंटेज यहाँ देख सकते हैं आप। तिरालीस परसेंट में जलोढ़ मृदा देखने को मिलेगी, अठारह परसेंट में लाल मृदा, पंद्रह परसेंट में काली, तीन, तीन दशमलव सात परसेंट में लेटेराइट और बाकी के क्षेत्र में मरुस्थलीय और पर्वतीय। तो ये किस किस क्षेत्र में देखने को मिलेगी? सिंधु, गंगा, ब्रह्मपुत्र के दोआब वाले क्षेत्र में जलोढ़ मृदा। मुख्य फसल है धान, गेहूं, गन्ना, आलू, तिलहनी, दलहनी फसल और पोटास व चूना की प्रचुरता यहाँ देखने को मिलती है। लाल वाली तमिलनाडु, कर्नाटक, दक्षिण पूर्वी महाराष्ट्र, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, दक्षिण पूर्वी भाग में देखने को मिलती है। मूंगफली, केला, तंबाकू, रागी, ज्वार, तीसी, कपास, गेहूं, मक्का इसमें फसल मुख्य रूप से देखने को मिलती है। लोह तत्व की प्रचुरता, इसी कारण उसका रंग लाल होता है। काली मृदा महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, लावा वाले क्षेत्र में देखने को मिलेगी और इसमें फसल कपास, सोयाबीन, चना, ज्वार, गेहूं देखने को मिलेगी और इसमें पोटास, चूना, मैग्नीशियम की प्रचुर मात्रा में देखने को मिलता है। लेटेराइट में कर्नाटक अगर देखें, केरल, तमिलनाडु, असम, महाराष्ट्र, उड़ीसा, पर्वतीय वाले जो क्षेत्र है, पर्वत पदीय, उसमें देखने को मिलती है। चाय, कॉफ़ी, रबर, सिनकोना, काजू इसमें फसल देखने को मिलती है। लोहा एवं एल्युमिनियम की प्रचुरता देखने को मिलती है। मरुस्थलीय मृदा की अगर बात करें तो पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में देखने को मिलती है। इसमें मुख्य फसल बाजरा, ज्वार, मोटा अनाज, सरसों, जौ आदि देखने को मिलती है। इसके अलावा लवण और फास्फोरस की मात्रा इसमें प्रचुर मात्रा में होती है। पर्वतीय मृदा कश्मीर से अरुणाचल प्रदेश और सेब, नाशपाती, आलू इसमें देखने को मिलता है। पोटास, फास्फोरस इसमें मुख्य जो है पोषक तत्व देखने को मिलते हैं। तो हमने मृदा के बारे में सारी चीज़ यहाँ देख ली है। एक बार ऊपर से नज़र घुमा लेते हैं कि हमने क्या क्या चीज़ें यहाँ पे पढ़े हैं, ताकि आपके दिमाग में एक बार फिर से पिक्चर क्रिएट हो जाए।
और आप रिवीजन करते समय ध्यान में रख पाए। तो हम देख सकते हैं जो मृदा है, मृदा के बारे में हमने सारी चीज़ यहाँ पे पढ़े हैं, यानी कि भारत की मिट्टियों के बारे में। तो भारत की मिट्टियों से संबंधित देखिए, प्राकृतिक रूप से उपलब्ध मृदा के कारकों का प्रभाव देखें हमने, मृदा का गठन देखें, उसके बाद हमने मृदा की संरचना के बारे में देखें, मृदा संस्तर चार प्रकार के होते वो देखें, मृदा निर्माण की प्रक्रिया के बारे में पढ़ा, और उसके बाद हमने जो है मृदा का वर्गीकरण देखे, उपजाऊ अनुपजाऊ के बारे में, और जो आई सी ए आर है उसने आठ प्रकार की मृदा बांटा है, तो वो आठ प्रकार की मृदा हमने यहाँ देखा, जो कि जलोढ़ है, काली है, लाल पीली है, इसके अलावा लेटेराइट मृदा है। शुष्क मृदा की बात करें, मरुस्थलीय मृदा, वन मृदा, इसके बाद पर्वतीय मृदा की बात कर लेते हैं, लवणीय मृदा, इसके बाद पीटमयी मृदा और अम्लीय और क्षारीय, ये अलग देखें। मृदा की समस्याओं के बारे में देखें, मृदा अपरदन, मृदा अपरदन के कारक देखें, जल अपरदन, अवनलिका अपरदन, ये सभी चीज़ों के बारे में हमने देखें। जल अपरदन से प्रभावित क्षेत्रों के बारे में बात की है, मृदा अपरदन के कारण देखें, उसके प्रभाव, प्रभावित क्षेत्र के बारे में देखें, इसको रोकने के उपाय देखें, जल जमाव क्षेत्र, लवणीयता एवं क्षारीयता के बारे में देखें, मरुस्थलीकरण क्या होता है, मृदा संरक्षण, और जो मुख्य ओवरव्यू है आठ मृदाओं का, वो हमने यहाँ पे बात की है। तो लेक्चर आपको कैसा लगा जरूर बताएं कमेंट बॉक्स में, ठीक है। अच्छा लगा तो आप लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसको पहुंचाने का आपका प्रयास रहेगा, ठीक है। मेरा प्रयास है कि आपको अच्छी से अच्छी मतलब जो है मटेरियल प्रोवाइड कराऊं, और आपका प्रयास बस इतना रहना चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसको पहुंचाना। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।